पुलिस के हाथ पुश्पा की हत्यां की अप्माओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तोरों तिरुपती के कई एलागों में दंगे शुरू हो और आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह पुश्पा की समझ तक हजारों सी तादार सड़कों दराएं पहाड़ी उपर पुलिस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खुल से लफपर शोट पर मिले आठ गोलियों के लिशा यह क्या कर रहा है कि गोलियों से घाल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर गर्साई गोल लाँ और चराहे कि पुश्पा कम भी रूप से सख्मी हुआ है शेशाचलम के जंगरों में पुश्पा को दूनने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूर्ट जब लौई कि है सब बस यहीं देख रहे हैं कि पुश्पा पैसे किस तरह पादा था वाल तुमाल अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रूल पुष्पा का अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है क्या नाम हाता है लाल शंदन जपाइं न पॉल्स आंग न लाएना सामने पुश्पा लो जपाइं पे क्या फो रही है रुणी थे यह सब कुछ ऐसे क्वाशन से जिनके जवाब पूरी दुनिया डोल रही है तो अपने उरियोसिटी को शान करने लिगर आए हैं दोस्तों इन सबी सवालों के जवाब जो एक वह वाई थी जो अभी का भी चर्चा में थी पंक कर नाम था पुश्पा पुश्पा में जगनल पे उने वाली रेड़ गुट स्मॉगलिंग के बारे में बताया गया था पूंपुश्पा में दिखाया जाता है कि इस जगल में लाव चंतन कि किस तरह से तफकरी की जाती है, और या लाव चंतन किस तरह से बेचा जाता है। जंडल का रामदा शेष्चलम पाड़ी को की बीच पास चेर हेक्टेर से अधिक एरिया में है। इस जंगल को लाव चंदन की विज़ा से जाना जाता है। और लाव चंदन से पांधर प्रदीश राज्ये के करपा, चित्तूर और निलोर जिलो में पाया जाता है। इतना ही की दुलड़ाप होने की वज़ा से स्मग्लर्स की जंडल पर खास मिगाहे होती है। और स्मग्लर्स को इससे काफ़ी फायदा भी होता है। हाला कि अब तो इसकी कटाई पर बैल नगाते गया है। और इस आंधर प्रदेश से बहारे जाना भी लीकर हो गया है। जिसकी मड़ाल कर हर साथ 2000 लाज नंचिन नायन मुबई और कॉलगता बंदर गाहों दधा नेबाल और दिद्बत के रास्ते प्रम्होग बाजार में चीन ले जाते थे। बोलकरी को चद्दरों से ड़कते सरसों की खली नारियल के रेश और नवत की बीच में शिपाते ने कि वो दूत के टांट में चुपागर इसको लेके जाता था लेकिन सबको लगता था कि ये तो सब चीज सिर्फ जूटी है ऐसा कुछ नहीं होता लेकिन असलियत दिया की है कि पुष्पाव और रियल लाइफ इंसिदेंस को देखते हुए यह बनाए गया रहे लेकिन क्यों सब लाग चंदन की पीछे हाथ दोगत पड़े हैं यह तो लगणी कापी चीजों को बनाने में काम आती है दोस्तों लाग चंदन की मां फरनीचर सजावती समान पारंपारिक वादे अंदर के लिए अधिक है इसके लावा हिंदो देवी देर्ताओं की हूल दिया तस्मीरो मार्केट में चंदन की नपरियों की कीमत काफी जादा है चीन जपान सिंगपोर यूए ऐसरी अन्य देशों में भी नपरियों की काफी डिमांड है लेकिन सबसे अधिक मांद चीन में ही है जपान में पारंपरिक वाद यंत्र शामी शीन के लिए भारत से लाग चंदन का सबसे अच्छी माने जाती है इसका वपहों में जिकर किया रहा था जिसे आच्छी तरह थे पुष्पाट्यों में दिखाएं पहुंचती है इसलिए दोसाइब को है इंडियार जपान दोनों में साथ में रिलीज करने का पैसला किया है अब पुषपाटू की में जोरो शोरो से चल रही है जो की काफी जल्दी खतम हो जाएगी पांसर इंडास्ट्री से जुड़े लोगों ने पुषपाटू की दीजर सब्सक्राइब की काफीर प्रेस भी किया है सभी कोई यगीन है कि इसका दोसरा पार्ट भी सुपरेंट होगा में गस्को लगता है कि पुषपाटू इतिहास रचेगी ये ब्लाउंड वस्टर साबित होगी लेगिन क्या पुषपाटू प्रभास की बाववली ज़रूर तो पाएगी पुषपाटू की कहानी कोई का लग लेवल पर बनाया चुआ रहा है आपके फ़पुलेगर क्या विचान है कॉमें सेक्शन पर जरूर पताएगा हमारे याशी राइट है मनीशा जैन रेट सांडलबूड माफिया सेंटोर पुषपाटर राइस के सीक्वेल पुषपाटर रूर के लिए अलू अजुन जापानीस भी बोलने वाले हैं क्योंकि इसमें जापानीस करेक्शन भी दिखाया जाएगा क्योंकि अब ये इंटरनाशनल लेवल के स्मगलर बन जाएंगे ऐसे मदापका सुकुमार का ये प्लान है कि एक इंटरनाशनल लेवल बिलन इसमें एड किया जाए मतलब पहाद पासल तो होंगे ही पर वो तो इंडिया में होंगे ना और इंटरनाशनल लेवल मतलब कि इंडिया के बहार जाकर जब पुश्पा अपना business explode करने लगेगा तब वहाँ पर भी उसके दुश्मन पन पेंगे यानि कि बनेंगे और अगर वहाँ का leader उसे बनना है तो किसी ना किसी के सामना तो उसे वहाँ पर भी करना ही पड़ेगा तो ऐसे में एक international level का actor इसमें नजर आ सकता है अब वो कौन होगा कोई Hollywood का actor होगा या पर कोई और होगा ये नहीं पता है पर पहले से ही इन्होंने ना international standards बनाए हुए हैं ऐसे में ये चीज करके ना standard को और अच्छे तरीके से इन्हांस कर सकते हैं बैसे जो भी हो पुषपा को किसी की नजर ना लगे अब किसी भी पुषपा को नजर कैसे लगती है अब नजर तो भाई बस controversy की वज़ह से की लग सकती है और controversy ना South, Bollywood, Hollywood ऐसा कुछ भी नहीं देखती है वो सब के लिए बिल्कु same to same होती है मतलब tension देने में आप कोई partiality नहीं करती है अब पुषपा डू के बारे में हमने आफ़ा इसलिए कहा क्योंकि एक तो इस पर्म को international level पर बनाया जा रहा है सुकुमार और अलू अरजुन पर्म को लेकर इतने पजल से भना कि वो कोई गरबर करना ही नहीं चाहते है पर बात यह है कि पुषपा डर्राई से popularity हासल कर चुकी आक्टर जगदीश भंडारी जिन्होंने केशब को character निभाया था यानि कि पुषपा की दोस्त का तो वो जेल में थे इन्होंने एक female artist के कुछ photos निकाले और उसे blackmail किया जिसकी purchase उसने suicide कर लिया तो ये एक serious matter था जिसकी वज़ों से वो जेल में थे तो खबरे आना शुरू हुई कि वो film से कैसे जुडेंगे या पर जेल से बाहर कैसे आएंगे बगेरा बगेरा और makers भी ना खुशिश करे थे कि वो जेल से बाहर आ जाए ताकि शूटिंग डिले ना हो और fans डिले का कारण ढून रहे थे SMS टॉपिक पर चरचा भी होने लगी जो फॉस होते तो नहीं थी बिलकुल भी पर इस बंदे को अब जमानत मिल चुकी है और वो शूटिंग करने के लिए आ सकते है उन्हें कोई आक्ट रिप्लेस नहीं करेगा पर इन्होंने जो किया है जिसकी वज़ा से वो जेल में गए अगर ये बात धीर धीर सामने आईना तो ऐसा भी हो सकता है कि लोगों के मन में ये सवाल आए कि इसे क्यों लिया गया हाँ ये बात भी है कि इसका इंपक्ट पुश्पाट उपर नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि पुश्पा के लिए लोग क्रीजी है पर केशब करोल पुश्पाट उपे बहुत माइने रखेगा क्योंकि ये पुश्पाट को फसाने वाला है तो ऐसे में इस पर भी फोकस होगा तो सवाल उठेंगे भी पर हम तो यही चाहेंगे कि उन सवालों का आगे कुछ ना हो क्योंकि हमें तो सिर्फ फिल्म में ही इंटरेस्ट है ना क्यों वैसे आपका इन सब पर क्या कहना है हमें कॉमेंट्स में तरूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें जैसे शादी में भर भर के मैन्यूस होते है कि क्या खाये क्या नहीं समझ में नहीं आता है वैसे ही 2014 में इसनी फिल्में आ रहे ही कि कौन सी देखियो कौन सी छोड़ देखियो यह समझ में नहीं आ रहा है इसमें क्लाश्ट भी है जैसे कि पुश्पाटू वर्सिस सिंगम अगेन बड़े मिया छोटे मिया वर्सिस मैदान इमर्जेंसी वर्सिस चंदू चांपियन एक्टर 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 अब पुश्पाटू वर्सिस सिंगम अगेन की बात करें तो इनका क्लाश बिल्कुल सही नहीं है पर ये दोनों अन्टिसिपेटर फिल्मे हैं और जब दो अन्टिसिपेटर फिल्मों को क्लाश होनेकी चार्चा होगो तो एक्टर बर्स क्रिय hemen क्लाश है इस फिल्मों के स्टार का सोशल मीडिया वैफ also ठ्वीलर faculty डिसाइड करेगा. और गणिक बस बहुत साधा माइनी रखता है जो अभी थोड़ा सा कुरुशियल है. पर अगर पुष्पा 2 वर्सिस सिंहा मगेंग में देखें तो पुष्पा का और गणिक बस दिखाई देता है और सिंहा मगेंग का धीरे धीरे बस दिखता है पुष्पा की कंपारिजन में स्टार्टिंग से उतना बस नहीं था पर मामला टक्कर का हो रहा है तो ऐसे में क्या मैटर करेगा? पन का कंटेंट और क्या करेगा? अब वर्ड फेमल टकी वर्सिस सालार का एक्जामपल तो अविलेबल है एक पॉइंट पर ऐसा भी हुआ था कि शालुखान की जबान पठान की एक्सपेक्टेशन लेकर जब कुछ लोग टंकी देखने का है और उस लेवल के एक्सपेक्टेशन पूरी तकी हुई तो एक ड्रॉप नजर आया जोग सालार की तरफ बढ़ने लगे और सालार की नंबर्स इंक्रीज होने लगे तो पुष्पा वर्सिस सिंगम अगें में कंटेंट भी पुष्पा के लिए यहां पर एक फाइदा हो गया तो पुष्पा टोकी और बढ़ जाएगा क्योंकि पुष्पा टोकी तो भाई पान इंडिया फॉलोईंग है और जिसने की पुष्पा टोकी पुष्पा टोकी नहीं होगा तो यह पुष्पा टो पाइदे में है वैसे यहां सिंगम अगें के लिए थोड़ी मुश्किल हो सकती है वैसे सिंगम अगें के पोस्टर से चर्जा और बढ़ चुकी है पर उसके आगे पुष्पा वाले कुछ और खतरनाक लाएंगी नहीं जिसके उनका वर्स बरकरार रहे यह तो होता ही रहेगा वैसे आपकी नजब में किसका पुष्पा की अप्वाओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तुरों तिरुपती के कई अलागों में दंगे शुरू है और आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह पुष्पा की समत तक हजारों की तादा शड़कों करना रहे है पहारी उपर पुलीस ने पुष्पा की कुछ तपड़े बरामत किये पुल से लखपड शोट पर मिले आठ गोलियों के निशाब ए यह क्या कर रहा है तुँ गोलियों से खाइल पुष्पा हुआ तिरुपती जिल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुष्पा पर बसाई गोलिया पता चराहे कि पुष्पा कम भी रूप से सख्मी गुआ है शेशाचलम की जंगलों में पुष्पा को डूनने के लिए पुलीस ने इक स्पेशल यूने डिपलॉई है अब बस यही देख रहे हैं कि पुष्पा पैसे किस तरह कामाता था अब तुमा ला महितिया का पुष्पा ने पईसों का क्या कि पुष्पा ने ही कर वाए पुष्पा नहीं हमारे लिए घर बन बाए पर यह वो आम परेगों को खाना खिला था जन्डलों में लगाए गए वाइल लाइफ सर्विलेंस का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राफ किया है यह कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी पुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हूं अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो पुष्पा आया है अब रून पुष्पा का रजल शेर ही जानवर दो कदम पीछे लेचे आया है मुझा कर दो साल 2021 में पुष्पाद राइस ने ऐसी एंट्री मारी कि सोया हुआ परिशान बॉलिवोड नाफ़र से जंदा हो गया अब पुष्पाटूगी लिए अभी तक कोई आइटेम सौंग शूट नहीं किया गया है इसका रीजन ये है कि डार्टर सुकुमार का ध्यार सिर्फ फम की शूटिंग पूरी करने पर है क्योंकि वो पंद्रा अगस्त को ही पम रिलीस करेंगे मतलब करेंगे ऐसे में म्यूजिक कंपोजर देवी श्री प्रशाद ने कुछ ट्यून्स बनाई थी पर उन्हें उन्होंने रिजेक्ट कर दिया सुकुमार अभी काने पर फोकस करने के मूदमिन नहीं है और जब तक कोई अच्छी ट्यून नहीं होगी तब तक तो वो बिल्कुल हान नहीं करेंगे तो इतके चलते अभी आइटम सॉंग शूट नहीं होगा वैसे पुश्पा टुके साल साथ अभी पुश्पा 3 की चर्चा हो रही है जिसे लेकर फैन्स एक्साइड़ है देखने के लिए सब लोग काफी एक्साइड़ है पर अलुवर्जन अगर बार बार उसी क्यारक्टर को दोहराते रहेंगे तो क्या उस क्यारक्टर का वो जो औरिशनल एसेंस था वो रहेगा अब जैसे SS राजा मॉली बाहु बली 2 के पास बाहु बली 3 लाएंगे ऐसा कहा गया पर अभी तक वो प्रोजेक्ट नहीं लेकर आए है हाँ वो बागी प्रोजेक्ट पे बिजी है पर बाहु बली 3 पर बड़ा कुश्चन माग तो है ही क्या पता वो बाहु बली जैसे क्याक्टर को चुविंगम की तरह चबाना नहीं चाहते हो क्योंकि चुविंगम चबाने के बाद ना उसका टेस्ट गायब हो जाता है तो बाहु बली कभी ऐसा ही हाल ना हो जाए इसलिए वो नहीं बना रहे हो उसे अगर हम बॉलवर्ड में दबंग फ्रेंचाइजी को देखें तो दबंग के अगले पार्ट के लिए हम लोग उतने एक साइड़ नहीं रहते हैं क्योंकि चुविंगम का क्यरक्टर तो एक चाहता है वो तो चुर्बल था ही नहीं जिससे हम पहले एमोशन ने कनेक्ट हुए थे और उपर से क्यरक्टर को एमोशन देलिवर करने के लिए उतनी खास स्टोरी भी नहीं मिली थी तो रिपीटेटर स्टफ से तो मज़ा खराब होगा ही अगर राइटर न्यू इंगेजिंग प्लॉट लिखे हीरो को ऐसे प्रज़न करे जहां उसे एक्स्प्लोर करने का स्कोब मिले तो थीक्वल में प्रब्रम नहीं है क्योंकि ऐसा जब तक नहीं होता है ना तब तक मज़ा नहीं आता है या आपने अभी देखा हो गया isझाथ क्या हाल हुआ है वैसा ही हो जाता है टायकर की कैरेक्टर को जस्थस नहीं दिया गया कैरेक्टर को लिखने और प्रज़न करने में भी घ़सी आती वीक लग रहा था वो तो ऐसा ना हो जाए अगर सुकुमार पुश्पा 3 में कुछ unpredictable परोसेंगे तो चलेगा पर पुश्पा का level बरकरार रहना भी ना बहुत कमपल सरी है वन्ना उसे stretch कर भी कोई फाइदा थोड़ी ना है देखते हैं कि क्या होता है पैसे आपके ख्या ख्याल है क्या पुश्पा 3 बननी चाहिए या पर नहीं हमें कॉमेर्स में तब बताए साथी वीडियो अची लगी हो तो वीडियो लाइक और शेयर करें जिन पर घरोसा करते है उनसे दूखा खाना क्या होता है मुझे पता है उसे छोड़के गल्पी कर दिया कर देने का था उसे उसे इसकी कीमत चुखानी पड़ेगी वो जब इदर था तब तेरी फड़ गई थी क्या कोल्यों से घायल पुष्पा हुआ तिरूपती चेल से फराख पुष्पा की कहानी खतम नहीं होने वाली क्योंकि पहले पार्ट में पुष्पा का राइस हुआ दूसरे में पुष्पा रूल करेगा और तीसरे में पुष्पा को डिस्ट्रॉय किया जाएगा विससे पहले तो दूसरा पार्ट भी नहीं आने वाला था ये तो शूटिंग के दुरान सूख कुमार सर को ऐसा लगा कि फिल्म दो पार्ट में बनी चाहिए और अब जिस तबहा इस फिल्म की हाइप है उसे देखकर तो ऐसा लगता है ये फिल्म दूसरे पार्ट में भी खदम नहीं होगी इसका तीसरा पार्ट भी आएगा जिस लाइक केजी है साथ दोस्तों हमारे पास ऐसो रीजन्स भी है जो ये प्रूफ भी करते हैं कि पुश्पा 3 आने वाली है तो उसमें सबसे पहले है इस वर्मी टाइम लाइन जो हमें 24 की दिखाई गई है इंटर्डॉक्टरी वीडियो में लेकिन दोस्तों अगर आगको याद होगा पुश्पा 1 में तो उसमें हमें 90's के आस पास की टाइम लाइन दिखाई गए थी जिसमें लाइस सील में हम पुश्पा और शिवल्ली की शान देख रहे थे तो फिर ये जो 3-4 सालों का ग्या है उसे कबर किया जाएगा पुश्पा 3 में उसके बाद हम ये देख सकते हैं कि पुश्पा को किया गया है अरेस्ट यानि कि पुश्पा और बवर सिंग के पीच की जो लडाई थी वो भी शायद इस पार्ट में नहीं दिखाई जाएगी और तीसरे पार्ट में दिखाई जाएगी लेकिन उसे detail में part 3 में दिखाया जाए रहा उसके बाद हमारा final reason है introductory video में दिखाये गए 3 Asian countries जो हमें part 2 में नहीं part 3 में दिखाया जाता है कि pushpa इन 3 countries में हो सकता है लेकिन pushpa तो जेल में था share को डरा रहा था फिर अगर इन 3 countries का नाम दिखाया गया तो कुछ तो connection होगा जिसका पता हमें part 3 में लगेगा भले ही ये theory ये concept सुनकर हमें ऐसा लग रहा हो कि pushpa सीरीज केजर सीरीज की copy कर रही है क्योंकि उसके दूसरे partner भी rocky का rule देखने को मिला था तो दोस्तों वही उसका तीसरा part हमें flashback मिले जाएगा और उसके downfall की बुबजा दिखाने वाला है लेकिन कुष्पा रॉकी भाई दोनों ही अला अला characters है उनमें सिर्फ एक दोगी similarities है जिसके उनकी माँ वो दोनों ही अपनी माँ से काफ़ी प्यार करती है और उनका इस दुनिया में नाम हसल करने का जजबा पिर भले ही वो गलत तरीके से ही क्यों ना इसके अलावाद उनों की story और character काफ़ी अलग अलग है तो आपका स्कुपर के कहना है comment section में जरूर बिताएगा हमारी आज की writer है Manisha बिधानी धन्यमस्कार आप सभी का सभागत है बॉलिक्राइब स्टूरियोस में हूँ आपके साथ है अनुष्का त्यानी प्लार नहीं fire है और पुष्पा का यही fire इंटरनेट पर छाया हुआ है दोस्टो और इसका पूरा श्रेज आता है पुष्पा की marketing team को क्योंकि पुष्पा आय थी दोसरी किस में चल रहा है साल 2024 और हम सभी तब से कर रहे है पुष्पा आने वाला है पुष्पा आने वाला है पहले कहा गया था कि 2025 के December में आएगा लेकिन तब भी नहीं आया फिर सामने आया है कि shooting चल रही है और फिर कुछ वक्त पहले एक दमाकेदा आया सबसे अलग पोस्टर आया जिसमें पुष्पा का निमदसीन अफ्तार मतलब उस पोस्टर ने ना दोस्तों इंटरनेट पर सिर्फ पायर इनएबल की लगाई थी आइटम बॉम से एक आग और उसके बाद announcement हुई कि कुछ आने वाला है और जिस दिन के announcement की उस दिन ये announcement की गई कि दो दिन बाद एक वीडियो आएगा दोस्तों यहां पर चॉला की वाली बात यह है कि उन्होंने इतनी hype create कर दी कि पुष्पा के hashtag को trending कर दिया गया कुछ पा वीडियो के end में आता है वो भी सिर्फ 10 सेकंड के लिए पर दोस्तों वो भी क्या आया मतलब जिससे शेर तक डर गया शेर ने दो कदम पीछे ले लिए और फिर उसने ऐसे मतलब कुरसी पर बैठ कर बोला rule दोस्तों तब आ रहे थे literal goose bumps या आकर के 10 सेकंड से सब लोग thrill हो गए थे कि हाँ इसमें दम तो है पर यहाँ पर खास बात है marketing की मतलब अगर आप गौर से इस वीडियो को देखे वे तो इसमें कहीं भी ऐसा नहीं लिखा गया है कि यह टीजर है यह ट्रेलर है मतलब यह दे पुष्पा को कोई भूलेगा भी नहीं कि पुष्पा तो नाम की भी एक पल्म आने वाली है जो सबको जुकाने वाली है क्योंकि पुष्पा is the greatest mass action movie of all the times और अलु अरजुन ने जो performance दी है दोस्तों वो भी काविले तारी थी और इसलिए उन्हें नाशनल अवार्ड मिल च आठ क्या क्या है अरक्यर कैसे पुष्पा ने एसा लुक लिया और क्यू लिया जब इंस में सभी जगा पुष्पा नहीं दिख रहा था और सभी सोच रहे थे कि पुष्पा क्या हो गया है या पिर पुष्पा कहाँ पर है लेकिन दोस्तों कई나 कहीं हमizaricon ये जानते थे है कि पुश्पास जिन्दा है और आएगा ज़रूर और जो 10 सेकिन का सीन था वो गाप ही अच्छा था पर जब वोस्टर था वो उससे भी अच्छा था तो आपको क्या जादा पसंद आया पूस्टर या पर वीडियो डू लेटिस लो एंदे कॉमिन सेक्षिन हमारी आज की आज करने के लिए आया मैं पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ तपड़े बरामत किये फिल्म और पुश्पाटू के साथ अलू अजुन कुछ ऐसा कर सकते हैं जो उन्होंने पहले कभी नहीं किया ऐसा कहा जाता है कि वो प्रभास की मुवी सालार जो 2020 में तेहलका मुशा चुकी है उसकी स्ट्राटेजी या उससे फुश्पाटू वाले फॉलो कर सकते हैं अब किस मामले में तो प्रमोशन की मामले में पर जब सालार को उतना प्रमोशन नहीं किया गया और जितना भी थोड़ा बहुत प्रमोशन था वो रिलीस डेट के बाद किया गया तो पुश्पा वाले इस बारे में सोच सकते हैं ऐसा कहा जा सकता है तो क्या जस तरह से सलार की दो गाने रिलीस डेट से पहले रिलीस किये गए और दो गाने बाद में बहुत ही किया जाएगा अगर पुश्पा तूकर मेकर्स ने सलार की स्ट्राटिजी अपनाई तो ऐसा हो सकता है पर ये सब कुछ इसली कहा जाता है क्योंकि सलार वालों को तब किसी भी तरह शूटिंग और सारा काम निप्टाना था उनकी पास टाइम नहीं था पर ना मूवी पोस्पॉन होती है और पुश्पा के केस में ऐसा बिलकुल हो रहा है कि शूटिंग पूरी नहीं हो रही है और मेकर्स नहीं चाहते कि फिल्म पोस्पॉन हो इसली प्रमोशन में टाइम इंविस्ट ना करने के लिए ऐसी स्ट्राटिजी इस्टेमाल होती है अप सलार वालों ना ढटंग से प्रमोशन किया ना प्री रिलीज ईविन पर मौवी में दम था बस था इसलीए मेकर्स कॉन्फिडेन थे और ठीक वैसे ही पुश्पाटू के मेकर्स भी फान्स confident है पर सलार वालों ने गल्दी कर दी की promotion अवोई कर अब ठीक है प्रभास तेल्गू आक्टर है तो तेल्गू में उनका buzz है तो तेल्गू में प्रमोशन करने की जरूरत नहीं है पर बाकी market specially हिंदी market में प्रमोशन करना काम बलसरी है प्रभास यह ऐसा नहीं किया जिसकी सबसे ज्यादा उमीद तेल्गू और हिंदी market से ही है और पुष्पा को भी सबसे ज्यादा फाइदा हिंदी market से ही हुआ था ऐसे में वह बिद्दाव प्रमोशन वाला रिस्क बिल्कूल नहीं ले सकते वरना यह फर्स रहेंगे देखते हैं अब क्या होता बताएं में कॉम 24 में रिलीस होने वाला है फुष्पाटू दरूल साल 24 की मोस्ट अवर्डेट पल्म में से एक है अलो अर्जुन के बन 15 अगास को सिरीमा घरो में रिलीस होने चा रही है फुष्पाटू के मेकर्स ने परम की excitement बढ़ाने के लिए कांटडाउन शुरू कर दिया है कांटडाउन पोस्टर है इस पोस्ट पर प्रताया गया है कि फुष्पाट रॉइस में अपके बल 200 दिन बचे हैं साल 2021 में पुष्पाट रॉइस की रिकॉर्ड तो सफलता के बाद अब पुष्पाटू दरूल सिनेमा घरों में आनी जा रही है फुष्पाटू दरूल सि इस सीक्वर में रूल करने के लिए लोटा है है फिल्म में अलू अरजुन के साथ रश्मिका मंदाना भी नजर आने वाली है वहीं आक्टर पहद फासल भी फिल्म का हिस्टा है साल 2024 में स्वतंसता दिवस के मौके पर फिल्म रूलीस होने जा रही है माल्ट्रीम भी मेकर्स किया था दोस्तों पुषपाटू की मेकर्स ने दावा किया था कि भारतियस ने मागे किसी थी फिल्म के पोस्टर पर सबसे जादर लाइक आने का रिकॉर्ड बन चुका है अब 200 दिन बाद पर बड़े परदी पर आने वाली है पुषपाटू के सेट से अलु अर्जुन की एक पोटो इंटरनेट पर च्छा गई है सोचल मीडिया पर बारल हो रही लीग फोटो में अलु अर्जुन साड़ी पहने में नजरा रहे हैं साड़ी पहने अलु अर्जुन का फ़र्स लुग पोस्टर आपको याद है लीख भी पोटो हमें आईकॉन ने पोस्टर की हर साल गंगम्मा तालीच थाहरा एक वीक तक मनाया जाता है लास्टे के दौरान मेल सीमेल्स की रूपे तैयार होते हैं और गंगम्मा की रूप में दिखाई देता बुराय का नाश करने वाले हैं नडदेशक सुकुमार की पोश्पद अराइस सम्ब 2021 सिनेमा कर रोम रिली इस सीटिंग के साथ वारू का सकेंड पार्ट भी तरियार किया रहा है दोस्तों आपको पुछ पाट्टू का किसना इंतन्जार है हमें कॉमें प्रवर बताएं खाती वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें पुछ पाटू की पोस्ट और इंट्रोड़क्टरी विडियो आने के बाद पुछ पा करेदार तो मिस्टीरियस लगा ही लेकिन जिस करेदार को सब ने ढूंटा वो श्रिवली नहीं बलकि केश्वा का था जो पुछ पा की साथ उसकी जौनी में पहले सही रहा और अब इस चंदन के स्मगलर्स पर जासूसी करने आया था और पुछ पा के राउनफॉल की वर्जव वही बनने वाला है और जैसा कि हमने विडियो में देखा कि पुछ पा जील से भागया है तो उसे जेल भिजवाने के पीछे केश्वा का ही हात होगा यानि दोस बना दोश्मन वाल प्लॉट होगा और साथ ही अगर केश्वा ने पुछ पा को पकड़वाया है और उसे धोखा दिया है तो उसे छोड़े का नहीं इसके बाद एक ठीरी यह भी है कि केश्वा पुछ पुछ पा की आड़िटिवर और उसकी काम्याबी से जनने लगता है और जो केश्वा पु कर भाइब और अच्छ पावत की और दुश्मनों से घा जात मेला लिया तै कि तो यही पर खात्म नहीं होता और उसके हिसाब तो पुछ पा की स्टोरी को नारेड किया रहा है और इसे नारेड कर रहा है केश और पुछ पुछ पा की तीसरे पात है पुछ पुछ पॉल अब देखते हैं कि एक बात कितना सच है और कितना जूट खेर पुषपादू की शूटिंग जोरो शोरो से चल रही और अभी से पुषपादू ने मोस्ट अंटिसिपेटिड मुवी की लिस्ट में अपनी जगह बना लिए और अगर ऐसा ही रहा तो आने वाले साल में 15 अगस्ट पर बॉलिवड व्सस साउथ मुवी का ख्लाश होगा यानि सिंगाम अगेन वॉजस पुषपादू उसमें भी सालार आगे रह सकी है खेर बाब अब कितने एक्साइडर उस मुवी को लेकर हम फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ बाबाई पुषपादूस के साथ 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 इंडिन सिरीमा के लिए भी काफी लगी साबित हुई तो उसने बाकी की साथ इंडिन फिल्म्स के लिए रास्ता बनाया और उन्हें तरफ इंडिया में ही नहीं बलकि वर्ल्ड वाइड फेमस कराया और 400 CR की मासब कमाई की दिवानी बन गए खबर यह है कि साथ इंडिन ट्रीवाट जो आते ही नाशनल क्रश की बनी वो साई पल्लवी पुषपादू का हिस्सा बनने जा रही है ज्री हां फिल्मी दुनिया में इस खबर ने जोर पकड़ ली है कि साई पल्लवी ने पुषपादू की कास्ट को और उनकी फाहद फासल के साथ पैरिंग होगी बताया रहा है कि उनका पुषपादू में एक्स्टेंडड कामी होने वाला है पुषपा दरूल की शूरिंग शुरू है और खबर है कि साई पल्लवी जल ही मुवी की कास्ट को जोईन करने वाली है हाला कि इस बात को लेकर अ इकानिक साई पल्लवी को अलो अर्चुन के साथिक ना कौन पसंद नहीं चलेगा अलो अर्चुन ने पुषपादू के लिए हैधराबाद में जिथारा एपिसोड की शूटिंग पूरी कर ली है जिसके बारे में उन्हों ने मंगला वारम के प्री रिलीव इवन्ट में ब आए आ रहेगा और वो तभी इस बार ज्यादा बात करेंगे लेकिन साथी साथ उन्होंने अपने फ्यांस का आभार व्यक्त की और कहां कि आने वाले वक्त में उपने फ्यांस को प्राउड फील कराने वाले और उनके प्यारे और ब्लेसिंग्स के लिए भी बहुत साड़ा अब हारी जहां बात हो रही है जथारा एपिसोट की वहाँ पर फ्यांस के बीशे एक कंसर्निंग बात ये भी चल रहे है कि कहीं स्कीन या पूरे शॉट की वज़े से किसी भी तरह का कोई हंगाम आना घरा हो रहा है क्योंकि जब पुश्पा का फर्स लोग पोस्टर आया उसमें वो साड़ी पहने नदर आये पिल्कुल वैसे ही जैसे गंगम्मा जाथरा के दोरान मर्द तयार होते हैं तो काफी सारे लोग ओपेंट हुए थे और उनका ही कहना था कि ये सही नहीं है खायर अब आब अब अब कि इतने एक साइटर उस मोवी को लेकर हम फिर मिलें के नए वीडियो के साथ बाबाई शेशा चलम के जंगलों में पुश्पा को धूरने के लिए पुलीस ने एक स्पेशल यूनट डिपलोई की भावरा पेट की पहाड़ी उपर पुलीस ने पुश्पा की कुछ दोस्तों फिल पूश्पाटू की मेकर्स की एक बात ना बड पूश्पाटू बाई बाज आते हैं तो यसे कुछ लोग बच भी जाते हैं सालार की तरह पर इस बार पुश्पाटू वाले रिस्क लेना नहीं चाहते हैं क्योंकि हजार करोड कमाने है भाई उसे वो रिस्क ने ले पटता तो पुश्पाटू बाले रिलीस टेट पूस् करेंगे और फिर फिर में कोई नहीं बदलाओं जरूर करेंगे पर इसके बाद पोस्प्रोश्पाटू का काम शुरू होगा और फिर प्रमोशनल अक्टिविटीज शुरू हो जाएगी तरह से बहुत लोग ना सोच रहे है कि क्या फिल्म केजी अफ चाप्टर टू जितना खुष्पाटू का हिंदी मार्केट में हाइप है इसमें तो बाहु बली 2, KGF2 सब का नाम आएगा ना पर अगर KGF2 की बात करी तो हाँ खुष्पा को अतना हाइप है इसका रीजन ही अलु अजुन है अलु अजुन का फैन बेस ना काफी जादा है अलु अजुन का हाइप नौट मार्केट में बावुबली के प्रभास और KGF2 के यश्य बहुत पहले से है और वो अभी तक मेंटेंड है यह बास सही है कि सुक अजुन के प्रमोशन भी जबर्दस रहे तो उसे ना मैजिक क्रेटर ने से को ही ने रहो सकता है चाहिए अजुन के अजुन के वैसा ही वैसे भी आफ्टर ओपन की तीम को यह समझ में आता है कि कि इस मार्केट में कौन सी प्रमोशन स्राटेजी वर्क करेगी तो उनका पुष्पाटू को लेकर दिस्टिडूटर्स प्रमोटर्स पॉजटर फीदबैक दे रहे हैं उससे बको यकीन है कि पुष्पाटू भाही तबाही मचाही देगी पर अलु अर्जुन जब नौत मार्केट में प्रमोशन करते ना तब उनका हिंदी लांग्विज में बात क कि अब स्पेसिफिक मार्केट में लांग्विज को लेकर दा लोग बहुत पुष्प होते हैं अगर यही बात कोई बॉलवड अक्टर्स साउथ इंडुस्टी में करे ना तो वहां के ओडियर्स भीना खुष वजाती है यानि कि इंप्रेस वजाती है तो यही पढ़ना इस पिलहल आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है अमें कॉमेंट्स में तरूर बताएं साथी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें पुषपाटू में साड़ी कंगन नेल पॉलिश में अलू अरजुन की लुक की असली कहानी क्या है पुषपाटू से अलू अरजुन का फस्ट लुक पोस्टर रिलीज हुआ तेड़ी गर्दन किये पुषपाटू आज नीले रंग में पुता शरीर पर साड़ी एक हाथ में पिस्तॉल लेकिन उसी हाथ के नाखुनों पर नेल पॉलिश लगी है हाथों में छन चमकते गोल्डन कंगन है गले में कच्चे नीबू की माला इस लुक की शोबा बढ़ाने का काम कर रही है अलू अरजुन का ये लुक चोकाने वाला था लोगों ने उमीद की थी कि वो अपने सिगनेचर पोस में दिखेगा हाथ में बंदूक बदन पर लूं आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों में मनाया जाता है साथ दिनों तक चलने वाली गंगंमा जात्रा हर साल मई के महीने में मनाई जाती है इस दोरान भव्वे पुजा की जाती है कुछ जगा देवी का प्रसाद के रूप में मासाहारी भोजन चड़ाया जाता है साथ में से बीच के दो दिनों में यातरा निकलती है जहां पुरुष अपना वेश बदल कर आते हैं महीलाओं की तरह सज कर उनकी तरह शिंगार कर इस यातरा में हिस्सा लेते हैं संभव है कि पुशपाटू में अलू अर्जुन का गिरदार भी ऐसी यातरा में हिस्सा ले रहा होगा त पले गुंडेलूर नाम का एक आदमी राज करता था, एकदम दुर्ष्ट दुराचारी किस्म का आदमी, महिलाओं पर अत्याचार करता, उनके साथ दुर्वेवहार करता, ऐसे समय में अभी लल नाम के एक गाओं में देवी का जन हुआ, वो देवी बड़ी उने पर एक सुन उसे बाहर निकालने के लिए देवी ने एक यात्रा का आयोजन किया, तिरुपती के लोग विचित रवेश धर कर बाहर निकलते, गंगम्मा को कोशते, इस यात्रा में साथवे दिन पले गुंडूलू बाहर आ गया, जिसे ही वो बाहर आया, तभी गंगम्मा देवी ने उ जरूर बताए और देखते रही है हमारा चानल पॉलिग्राज स्टूडियोज। पुषपा के मेकर्ज ने बहुत बड़ा क्लैश कैसे मोल लिया, अलू अर्जुन की पुषपा 2 की रिलीज डेट आ गई है, इस फिल्म के मेकर्ज ने वही वीकेंड चूस किया है, जिस पर गदर 2 रिलीज हुई थी, ये फिल्म 15 अगस्त को सिनेमा घरों में लगेगी, इस रिलीज डेट की अनाउंसमेट के साथ ही, पुषपा 2 के मेकर्ज ने बड़ी क्लैश मोल ली है, क्योंकि इसी दिन अजे देवगन रोहिट छटी की सिंगम 3 रिलीज होने वाली है, पुषपा 2 के मेकर्ज ने रिलीज डेट अनाउंस करने के लिए फिल्म का एक पोस्टर र और खून के कुछ छीटे नजर आ रहे हैं, दूसरे हाथ से संभवता वो सिगरेट पी रहे हैं, उसी के धुए से उनका चेहरा छुपा हुआ है, पोस्टर पर सबसे उपर बोल्ड लेटर्स में फिल्म की रिलीज डेट लिकी हुई है, पुषपा 2 के इस पोस्टर को देख 22 में रिलीज किया जाएगा, क्योंकि फिल्म के कुछ हिस्सों की शूटिंग पहले ही हो चुकी थी, तब ही KGF 2 रिलीज हुई, उसके बाद मेकर्स ने पुषपा 2 को दोबारा से शूट किया, शायद पुषपा 2 के कुछ हिस्से KGF 2 से मिलते जुलते थे, अलाकि बाद मे फिल्म के डारेक्टर ने कहा कि KGF 2 की वज़ा से उन्होंने अपनी पिक्चर रिशूट नहीं की है, वो चाते थी कि दर्शव को को पूई तरह से संतुष्ट किया जाए, इसलिए उन्होंने फिल्म के सभी सीक्वेंस को फ्रेश तरीके से फिल्म आया, पताया जा रहा है क कि पुष्पा 2 के आदिक्तर हिस्सों की शूटिंग हो चुगी है, मगर काम अभी पूरा नहीं हुआ है, मेकर्स किसी किस्म की जल्दबाजी नहीं करना चाते, इसलिए उन्होंने फिल्म को पूरा करने के लिए बकायदा एक साल का समय लिया है, वो अपनी पिक्चर 15 अगस की सिंगम 3 भी स्केड्यूल्ट है, रोईद बता चुके हैं कि ये उनके करियर की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है, इस बड़े बजट और भहमकर स्केल पर बनाया जा रहा है, प्लस उन्होंने अपनी पिक्चर में तकरीबन आधी हिंदी फिल्म इंडस्री को कास्ट कर सिंगम 3 में अर्जे देवगन के सातक्षे कुमार, रन्वीर सिंग, दिपिगा पादुकोन, करीना कपूर और टाइगर श्रॉफ जैसे अक्टर्स नजर आने माले हैं, ये तो प्राइमरी री कास्ट हो गई, बाकी रोयचेटी, कॉमेडी, गैंग भी इस फिल्म का हिस्सा ह होगी, वहीं पुष्पा 2 में अल्लू अर्जुन के साथ रश्मी का मंदाना पहाद फासिल तो होंगे ही, उनके साथ साई पल्लवी, जगपती बाबू और प्रकाश राज भी जुडेंगे, पुष्पा दराइस के लिए अल्लू अर्जुन को बेस्ट आक्टर का नाशनल मिला है, वो यह वोड़ पाने वाले पहने तेलिगू अक्टर हैं, एर पुष्पा 2 को रंगस्थलम फेम सुकुमार डायरेक्ट कर रहे हैं, आप कौन सी मूवी देखने जाएंगे, पुष्पा 2 या सिंग्नम 3 हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहे हमा देके आट्री मतलब और माशो कूँ अथेंगें को बडोर सैंगे मेरे पास बात करने का वक्त नहीं है अब मैं जो भी बात करूँगा वो सिर्फ सिर्फ कुछे मारने के बात करूँगा पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या फ्लावर में ही फायर है में पुष्पा दा रूल से अलू अर्जुन का अलग और डबल रुमांचित करने वाला कियोदार देखने को मिलेगा पुष्पा धरूल में दर्शुन को काफी कुछ नया देखने को मिलेगा पहले पार्ट में पुष्पा ने शिकावत को धमकी दी थी कि शरीर पर वर्दी तो होगी लेकिन उसकी कोई नहीं सुनेगा ना उसकी इजज़त करेगा वहीं दूसरे पार्ट में कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा जिसमें देखने को मिलेगा कि गाउं वालों का भला करने वाला पुश्पा को पुलिस के जरीए जेल में डालने जाने और फिर उस पर गोलियां बरसाए जाने पर खूब बवाल मचेगा पूरा गाउं पुलिस प्रशासन के खिलाफ खड़ा हो जाएगा पुश्पा के लिए मौर्चा खोला जाएगा और चारों तरफ दंगे होंगे पुश्पा दरूल में भी अलू अर्जुन की रश्मी का मंदाना संग जोड़ी जमेगी दूसरे पार्ट में श्रीवली एक बच्चे की माँ बनेगी इतना ही नहीं पुश्पा अपने दम पर एक बड़ा एंपायर खड़ा कर लेगा जिसके बाद चारों और उसके नाम की तूती बोलेगी वहीं जॉली रेड़ी जो पहले पार्ट में लगबग मौत के मूँ में पहुँच गया था पूरी फूर्ती के साथ वापसी करेगा इस मूँवी में शीनू की पत्नी दक्षाइनी ओर्फ अंसुयाब भारदवाज भी अपना दमखम दिखाएंगी एक्शन ड्रामा फिल्म पुष्पाद राई साल 2021 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारतिये फिल्मों में से एक बन कर उभरी इस फिल्म ने भारतिये बॉक्स आफिस पर तीन सो करोड रुपे से ज्यादा की कमाई की याद हो कि इस फिल्म में श्रीवली, सामी, सामी और उउंटवा जैसे ट्रैक बड़े पैमाने पर चाट बस्टर्स के रूप में उभरे वहीं इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब इन सूपर हिट गानों की सीकुल की भी बात आती है तो फैन्स इससे काफी उमीद रखते हैं डीएसपी पुश्बा दरूल के लिए ट्रैक तयार करने के लिए लोटे हैं इसी को लेकर संगीतकार ने अपने लेटेस्ट इंटर्वियू में खुलासा किया कि उन्होंने फिल्म के कुछ गाने पहले ही तयार कर लिए हैं वहीं इसके लिए खुद के उत्सा को शब्दों में साजा करते हुए डीएसपी ने कहा हर कोई पुश्बा टू फिल्म और उसके संगीत का इंतजार कर रहा है मैं वास्तव में उस प्यार के लिए शुक्र गुजार हूँ जो सभी ने हम पर बरसाया है जिस तरह से निर्देशक सुकुमार सर ने कहानी लिखी है वो अधबुध है हम हमेशा की तरह इस फिल्म के लिए बहुत महनत और लगन से काम करें हैं DSP ने पुश्पा के समान था रूत प्रभू के विवादित लेकिन चर्चित गाने उँ अंटवा के दूसरे पार्ट में रिप्राइस को लेकर कहा हम पुश्पा 2 में उँ अंटवा के किसी भी रिप्राइस को नहीं देख रहे हैं लेकिन अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी पहुत सर्प्राइस पर कान चल रहा है मुझे उमीद है कि हर कोई फिल्म और उसके एंबलम को पुश्पा क्या 500 करोणी फिल्म बन पाएगी मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी कलियारिंग पुश्पा दा राइज ने हिंदी बाजार में करीब 100 करोण का बिज्निस कर लिया है पुश्पा फिलहाल OTT पर रिलीज हुच की लेकिन अभी भी बॉक्स ऑफिस पर कमाई का सिलसला जारी पुश्पा के गाने और संबाद सब कुछ काफी हीट रहा है पुश्पा को हिंदी वर्जन में रिलीज करने के पीछे गोल्ड माइन्स टेली फिल्म्स के डारेक्टर मनिश सा का हाथ जिन्होंने इस फिल्म का राइट खरीदे और फिर हिंदी में रिलीज किया साउथ की इस फिल्म को हिंदी बेट में काफी पसंद किया गया और पुरा देश पुस्पाटू के आने का इंतजार कर रहा है हाली में मनीश राह ने एक इंटर्व्यू में पुस्पाटू की रिलीज डेट से लेकर सूटिंग सेडियूल को लेकर जवाब दी दिये के इंटर्व्यू में मनीश सा ने कहा कि पुस्पाटा राईज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमा घरों में रिलीज हुई पहले दिन अलो अर्जुन की इस फिल्म ने सिर्फ 3.33 करोन के साथ बॉक्स ओफिस पर खाता खोला था लेकिन क्रिस्मस के बाद इस फिल्म ने हिंदी बॉक्स ओफिस पर तेज रफतार पकड़ी और आज ये फिल्म सौ करोन का आकराच छुने में कामयाब हुई मनिश सा ने पुसपा 2 की रिलीज को लेकर पूरा हिसाब किताब समझाया कि आखिर इस फिल्म को रिलीज होने में कब और कितना समय लेगा उन्होंने साफ कर दिया कि पुसपा 2 इस साल रिलीज नहीं हो पाएगी इस लंबी फिल्म की सूटिंग में समय लेगा उन्होंने बताया कि पुस्पा 2 की शूटिंग करीब 250 दिन तक चलेगी। पुस्पा के पहले भाग की शूटिंग 210 दिन तक चलीगी। साल 2030 तक पुस्पा 2 रिलीज हो। क्या प्रभास की बाहुवली दा कंक्लूजन का रिकार्ड पुस्पा 2 तोड़ पाएगी। इस पर मनिशसा ने कहा कि बाहुवली के पहले पाट ने 120 करोंण की कमाई। और पुस्पा ने और पुस्पा ने 300 करोंण रुपे कमाए। दोनों के बीच का जो अंतर है वो खत्म हो चुका है और पुस्पा और पुस्पा बाहुवली से आगे जा चुकी। अब ये देखना है कि आप पुषपा 2 वाहू बली 2 का रिकार्ड तोर देगी लोगों का तो ये मानना है कि जो पुषपा 2 रिलीज होगी तो वो फ्लोर पर 500 करोन नहीं भलकी 1000 करोन तक का बिजनिस कर सकते दो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप पुषपा 2 1000 करोनी फिल्म बनेगी खिर कब रिलीज होने जा रही है अलू अर्जुन की पुषपा आखिर रिलीज से पहले किसने से देख लिया है क्या वाकई ये के जी अफको टक कर देने को तयार है दोस्तों पुषपा के लिए फैंस की एकसाइटमेंट बढ़ती जा रही है और अब इसका जो काम है वो आगे भी बढ़ चुका है और एक साउथ की सूपरस्टार है जिन्होंने इस फिल्म का आधा भाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली है आपको बता दें ये आक्टर है बुची बाबु इन्होंने इस सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लायू लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी लिया था लिया से बात करते हुए बुची बाबु ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग को इदेख कर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुश्पा का पहला भाग 10 KGF के बराबर है फिल्म में अलू अर्जुन का करदान माइंड ब्लोइंग है वही रश्मे का मंदाना भी एहम रोल में नजर आने वाली है फिल्म के मेकर्स पुश्पा का बचा हुआ पार्ट अगले दो हफ्तों में पूरा कर लेंगे मेकर्स पुश्पा को इस साल के अंत में रिलीस करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जी अप की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी साल रिलीस होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहल का मचा दिया था ऐसे में देखना दिल्चस्प रहेगा कि बुची बाबू की जो पसंद को दर्शकों का सलाम मिलता है या नहीं मतलब की जैसा उन्होंने का वैसा होता है कि नी क्योंकि के पहले भाग को हर भाशा के दर्शकों ने बहुत ज़ादा प्यार दिया है इंदजार कर रहे हैं अगर most awaited film बोला जाए तो KGF है तो ऐसे में अगर पुषपा रिलीज होती है तो यह देखना दिल्चस्प होगा कि क्या ये KGF को टकर दे पाएगी साउथ के दो बड़े स्टार भीडेंगे एक तरफ अलो अर्जन होंगे दूसरे तरफ यश होंगे और यश ने तो अर्ड़ेडी एक ट्रेलर रिलीज कर दिया KGF का जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता है आपको कितना वेट है पुषपा का और क्या लगता है अगर पुषपा और के रश्मी का मंदाना से क्यों हुई ओडियंस खफ फिल्म है जिसके लिए ओडियंस पेहद ही एकसाइटिड है एक तो बाहु बली और के जीएफ के बाद फिर उन्हें साउथ इंडस्ट्री की तरफ से हाई ओन एंटर्टेन्मेंट की सोगात मिलने वाली है उपर से फिल्म के लीड रोल कोई और नहीं बलकि साथ सूपरस्ट के बारे में जो शायद इस पूरी फिल्म के लिए खत्रा बन सकती है तो क्या है वो दरसल कुछ साल पहले जब रश्मीका के करियर उडान के लिए पंक फैला ही रहा था तब एक इंट्रव्यू में उन्से इंडस्ट्री के सबसे बड़े शो ओफ का नाम पूछा गया काफी में हार कर खुद रश्मीका ने यश के फैंस को एड्रेस करते हुए लेक्टर लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि वो किसी के डिस्रेस्पेक्ट नहीं करना चाहती थी उन्होंने अपने फैंस से ये सब तुरंत रोकने को कहा था उन्होंने कहा कि वो रश्मीका एक दूसरे को personally नहीं जानते हैं और किसी को भी किसी के भी बारे में opinions रखने की पूरी अजादी है इसके उनके behavior में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए वो नहीं चाहते कि कोई भी रश्मिका को उनके नाम पर हैरेस करें ये सब कहा KGF starter येश ने आप सोच रहे होंगे कि ये बात तो पुरानी हो गई है लेकिन अब जब रश्मिका और येश दोनों ही स्टार्डम की उचाईयों पर है तो अकसर उनसे जोड़ी खबरे यूँ ही सर्फिस पर आती रहती है ऐसे में कई अतीत में रश्मिका के मूँ से निकली ये एक बात उनके आज पर असर ना डाल दे वैसे भी आज कल पुराने ट्वीट्स और कमेंट्स का करियर पर असर पढ़ने का ट्रेंट चल रहा है खेर आप हमें कमिन सेक्शन में बताईए कि आपको क्या लगता है क्या पुष्पा की सक्सेस पर भी असर ढाल सकता है ये फिर फिल्म बिन पर चुका है और एक साउथ की सूपर स्टार है जिनोंने इस फिल्म का आधाबाग देख लिया है और वो दावा कर रहे हैं कि ये केजी अफ को टक कर देगी वो भी करारी वाली आपको बता दे ये आक्टर है बुष्पा बाबू इन्होंने सूपर हिट साउथ इंडियन फिल्म उपेन से लाइउन लाइट हासल की थी और बॉक्स ओफिस को हिला कर भी था वहीं मीरिया से बात करते हुए बुची बाबू ने कहा कि उन्होंने ये फिल्म देख ली है इसका पहला भाग देख लिया है अब इसके दूसरे भाग के एडिटिंग चल रही है लेकिन बुची के अनुसार पहले भाग कोई देखकर वो इतना दावा कर रहे हैं कि पुष्पा का पहला भ के अंत में रिलीज करने का सोच रहे हैं मुची बाबू की माने तो अलू अर्जुन साल 2021 के अंत में सबसे बड़ा धमाका करने को तयार है अगर बात के जीफ की करे तो इसका दूसरा भाग भी इसी सार्व रिलीज होना है फिल्म के पहले पार्ट ने पूरे देश में तहल के दर्शकों ने बहुत जादा प्यार दिया है अगर बुची बाबू ने पुष्पा की सीथी तुलना के जीफ से की है तो दर्शकों की उमीदे जो है वह बढ़ना लाजमी है क्योंकि के जीफ कभी अलगी स्वेग यह उसका दूसरा पाट आने वाला है और लोग जो है व दूसरे तरफ याश होंगे और याश ने तो अर्डेडी एक ट्रेलर वेलीज कर दिया के जीफ का जो कि धासू है तो काटे की टकर होने वाली है दोस्तों आपको क्या लगता है आपको कितना वेट है पुष्पा का और क्या लगता है अगर पुष्पा और के जीफ के चैट शीडियोस में तो चलिए बिना जादा वक्त कवाई शुरू करते हैं आज की वीडियो अब वो दिन चले गए जब फिल्मों की पुपुलारिटी को केवल उनकी इंडास्ट्रीज में नापा जाता था अब उन्हीं फिल्मों को मोस्ट अवेटिट का टाइटल मिलता ह जिनका इंतजार कोई तेल गूप करनेटा या बॉलिवुड इंडास्ट्री नहीं बल्की होल इंडिया के फैंस कर रहे होते हैं और इन फिल्मों में पिछले कुछ समय से साउथ इंडास्ट्री ने लीडिंग प्रिजिशन हासिल कर रखी है इन्हीं मोस्ट आंटेसिपेट फिल्मों में से एक है साउथ सूपर स्टार अलु अर्जुन की अपकमिंग एक्शन थ्रिलर फिल्म उष्पा जिसके बारे में हर नई खबर फैंस के लिए फिल्म की एक्साइटमेंट को चार गुना बढ़ा देती है लेकिन कहीं अलु अर्जुन पर लग रहे इन इल्जा प्रवर्शिल कहानी की शिरुवात होती है एक ट्वीट और एक अनाउंस्मेंट से वैसे तो अलु अर्जुन के फैंस के लिए एक बेहत सुखत भोशना थी लेकिन शायद खुद अलु के लिए ये इतनी लखी नहीं रही दरसल साउथ के फेमस प्रेडियूसर बनी वास औ अलु के फैंस के लिए इतना बड़ा शौक बन गया एक्चली वास ने अलु की कुछ अपकमिंग फिल्मों की अनाउंस्मेंट की जिसमें पुश्पा वेनू स्री राम की आईकुन पुश्पा टू बोया पती श्रीनू डारेक्टिव फिल्म और अर्मुरू का डॉस के अनाउंस्मेंट यू नहीं करते हैं अनलेस उन पर काम जल्दी शुरू होने वाला हो या हो चुका हो प्लासस लिस्ट में एर मुरूगा डॉस की फिल्म भी शामिल है जिसे अलु ने पिछले साल ही रिजेक्ट कर दिया था जिसके बाद इसके लिए राम कोथी नेनी को या फिर बागी आक्टर्स को कॉम्पेटिशन देने के लिए जिनके अपकमिंग फिल्मों की लाइन काफी लंबी है अब डर तो यहीं है कि कहीं इस स्टंट का अलु के करियर पर बुरा असर ना पड़े और लोग उन्हें लाइम लाइट और दिखावे के लिए डेस्परे अपनी राएं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना पिल्कोल ना भूलें और फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को वीडियो को आकर तक देखना न जमाने पुश्पा डार्तर सुकुमाद और नेदेशित मूवी है जिसको एक पान इंडिया रिलीज मिलने वाली है और खास बात यह है कि इस मूवी के लीड रोल में हमको अल्लु अर्जुन नजर आने वाले हैं वैसे तो अल्लु अर्जुन का फान बेज इंडिया में लेकिन हाँ इसका हाइस प्रपोर्शन साउथ के दर्शकों को जाता है और शायद इसी प्रपोर्शन और इसी रेशियो को चेंज करने के लिए अब फाइनली अल्लु अर्जुन अपनी प्यान रिलीज लेकर तयार हैं लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है कि साउथ के आ लेकिन जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ेगी आपकी कंफ्यूशन दूर होती जाएगी इसे वीडियो को पूरा जरूर देखें तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको अपने चानल बॉलीग्राट स्टूडियोज में मैं हूँ आपकी दोस्मिनाक्षी और आज की इस व जुन काफी खास करिदारों में नजर आने वाले हैं जहां एक तरफ वो एक लॉरी ड्राइवर बाइप्रोफेशन होंगे वहीं पर वो एक स्मगलर बाइप्राइम होंगे और इसी यह मूवी का जादा तरपाट उनको पकड़ने में और उनके चुपने और भागने के से तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं पुष्पा का सबसे बड़ा कॉंपेटिशन प्रिटिसर्जम या बॉक्स ऑपिस पर आई और कोई मूवी नहीं बिल्की प्रभास की सलार से होने वाला है इन दोनों फिल्मों के बीच में काफी ऐसी चीज़ें हैं जो कॉमन हैं पह इसकी अलंबे लिस यहीं खतम नहीं होती दरसल दोनों मूवी की शूटिंग तिलांगना में हुई है और तिलांगना के एक ऐसे जगह पर जहां पर उसको कोल माइन कहा जाता है अब पहली बात तो यह है कि हम जानते हैं कि पुष्पा एक स्पगलर से जूडी कहानी है लेक इस दोनों फिल्मों के बारे में तो अभी केजी अभी ऐसी है जो कि गोल्ड पर अपना कब्जा रावाने की कोशिश फैर रही है तो दोस्तों अब ऐसा नजर आता है कि फाइनली फिल्म के मेकर्स मुझे दुनिया पर राज करना है वाली थियोरी और वाली ओपीनिन से नि प्रभास की मूवी सलार को और अगर ऐसा है तो हमको लगता है कि उनको प्रभास से जादा हिट करना पड़ेगा अपने इन मूवी को ताकि वो प्रभास वाले स्टानर्ड पे करेंड़ी आ सकें अब सिर्फ इतना ही नहीं खास बात ये भी है कि ओडियन्स अब हीरो को और नेगेटिव क्याक्टर होने वाले हैं जिनके एक्स्वाजरेशन के उपर ये मूवी गूमने वाली है अब इतनी सारी सिमिलारिटीज और आज पास की रिलीज डेट तो देखना होगा कि किस मूवी को क्या सा ओपीनियन मिलता है लोगों से और दर्शक किसको देते हैं बेस्मगलर काता है तो दोस्तो आपका इनके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर क्या से इंस्पिरेशन क्या है फिल्म की नई अपडेट पर फैन्स का रियाक्शन नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पंखुरी और स्वागत करती हूँ आप सब का बॉलिग डैर्स टूडियो में पुष्पा अलू अजुन की अपकमिंग पैन इडिया फिल्म है जुसमें लॉरी ड्राइवर बने अलू अजुन तो रैट सैंडल्वोड की तसकरी करते हुए नजर आने वाले हैं सुकुमा डिरेक्टर इस फिल्म में हमें पहली बार अलू अर्जुन रश्मी का मंदाना की जोड़ी को एक साथ देखने को मिलेगा अलू की दूसरी फिल्मों से बिलकुल अलग जहां उनके डैशिंग हैंसम अपतार में पेश होने की वज़र से और उनके लुक्स के वज़े से ये थियेटर में टिकेट बिकती हैं और ये एक बहुत बड़ा कारण होता है टिकेट्स बिकने का इस बार उन्हें रग्यडवदार में दिखाये जाएगा जो उनके चोर किरदार को बिलकुल जस्टिफाई करता है लेकिन शायद इतनी खबरों से उपरी एकसाइट्मेंट मेकर्स के लिए काफी नहीं थी कि अब उन्होंने एक और हाई लेवल एकसाइट्मेंट का तड़का फिल्म में डाल दिया है क्या और कौन? जानने के लिए इस वीडियो को एंट तक देखते रहिए और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए हम बात कर रहे हैं फिल्म से रीसिंटली जुड़े आड्टर फहाद फाजिल की अगर आप अलू अरजुन या फिर रश्मी का मंदाना के डाय हाड फैन हैं तो आप उनकी पुश्पा से जुड़ी हर अपडेट तो फॉलो करते ही होंगे और आपको फिल्म में हुई इस नियू इंक्लूजन का भी पता होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि फहाद फाजिल का इस फिल्म से जुड़ना इतना स्पेशल क्यों है वेल इसका जवाब तो फिल्म के ओफीशल चैनल के रिलीज हुए वीडियो में ही मिल जाता है जिसमें फहाद को नैशनल अवाड बिनर और पार हाउस ऑफ मॉलिवूड के नाम से इंट्रिड्यूस किया गया है जैसा कि वीडियो में बता गया है कि फहाद फाजिल को इस फिल्म में अलू एजन के साथ एक फेस आफ के लिए लाए गया है लेकिन सुकुमार इसमें प्रशान्त निलवाली गर्ती नहीं करना चाहते जिनकी ब्लॉक बस्टर केजियूफ में गरुडा के वेरी इंटिमिडेटिंग अपियरिंग किरदार को सिर्फ रॉकी के एक वार में ही मर जाने के लिए रखा गया था इसलिए वो किसी ऐसे अक्टर की खोज में थे जिनके साथ ओडियंस को सिर्फ फेस ओफ ही नहीं बल्कि बिगिस्ट एवर फेस ओफ देख पाने का थ्रिल आए और ये कोशिश काफी काम्याब होती भी नज़र आ रही है ऐसा हम नहीं कह रहे बल्कि ये इस न्यूस से इंप्रेस्ट फेस्ट का मानना है उनका कहना है कि फाजल और अलू अरजन का कोलाबोरेशन गुभी सुकुमार के डिरेक्शन में इस से बहतर तो कोई कॉम्बिनेशन हो ही नहीं सकता वहीं एक और फैन ने कहा कि फाज अपनी आखों से भी अक्टिंग कर सकते हैं अलू अरजन के फैन्स वागई लगी है कि उन्हें इन दो सितारों की टककर देखने को मिलने वाली है आप हमें कॉमेंट में बताए कि आप इन दोनों की टककर को देखने के लिए कितने एक्साइटन है और अगर आपको ही है पुष्पा और केजियर से बीच जब कौन होगा इस रेस का अल्टिमेट मिनट पुष्पा अलू अर्जुन की अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म है जिसका रेक्शन सुगुमार कर रही है इस फिल्म में नैशनल क्रेश रश्मे का मंदाना को एट रीडिंग लेडी का कास्ट किया गया है इस फिल्म को लेकर ओडियन्स में जितना क्रेश है उतना ही तनाब ही है तनाब इसका कि KGM सीरीज के बीच जंग के विजेता का फैसला करने का जी है दोनों फिल्मों के बीच कई कॉमन पॉइंट को और रिल दर्शुकों के सामने रखे जा चुके है लेकिन एक बार पिर क्यों इन दोनों के तकरार को लोगों ने देखा जाने के लिए हमारी विडियो को पूरा ज़रूर देखिए को और अगर आपको मारा विडियो पसंदाए तस लाइक शेय करना भूख करना बूलेगा हमने अपने पिछले ही विडियो में आपको पुश्वा से जुड़ी एक एहनम खबर दी थी कि इस फिल्म के लिए म्यूजिक कंपोस करने की जिद्दारी वेरी पॉपुलर एंड सक्सेस्पुल म्यूजिक कंपोसर देवी शंकर स्रसाथ के कंदों पर डाली जाती है जिनने इसका पहला गाना तयाती किया था जो खबरों के अनुसाल सुकुमार और अलू अर्जिक के पहले पस्मिद आया था और गाना जुलाई के फर्स वीक में धी दर्श्वों के लिए रिलीस किया जाएगा लेकिन मुसीबत ये है कि गाने से फिर एक बार KJF फैन्स और पुष्पा फैन्स आमने सामने खरे नजल आ रहे हैं जैसा कि आप सब लोग चाहते हैं कि KJF के सकसेस के पीछे निउजिक कंपोसर अभी पस्रूर का स्पेशल कॉंट्रिबियूशन था जिनकी कॉंपोसिशन ओडियंस को इतने पसंद आए कि हर पांच मिनित में एक आदमी का रिंग टोन में कोई न कोई KJF का सौंग हमें सुनने को मिल ही जागा था अब इस अनॉंस्मेंट में एक कारण लोग इसे DSP पसरूर की तक्रार के तौर पर देख रहे हैं जानता चाहते हैं कि दोनों में बहतर है आप सोच रहे होंगे कि गाने से वी फिल्मों में होते हैं इसमें KJF एनेक्शन क्या है लेगन आपको बता देंकी काना DSP ने लिखा है वह स्पेशली फिल्म में अर्लू अर्चन की कि और्यक्टर को और आज भी कई बार किसी ने किसी स्वैग वाले वीडियो से ने वो गाना सुनने को मिल ही जाता है। इसी कारण से लोग जानने के लिए बहुत एक्साइट हैं कि पुश्पा का ये गाना केजी है कि गाने को टक्तर दे पाएगा या नहीं। आपको इस बारे में क्या लगता हैं और दोनों फिल्मों से आप इसको वेड़ देना चाहेंगें बताएगे हमें कमेंट्स में जिसमें अलो अरजुन के रगड लोग को तो खास तोर पर काफी एप्रीसियेशन्स मिली। फिल्म एक आक्शन थ्रिलर होने वाली है जिसमें रेड सैंडल वुड की समगलिंग की कहानी दिखाई जाएगी। फिल्म का क्रेज अलरड़ी अपने एक्स्ट्रीम लेवल पर है पर मेकर्स इसमें और तड़के लगाने की फिराक में हैं अब क्या नया किया जा रहा है इस फिल्म में जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए त अपने दोस्तों के साथ शेयर करना फिल्कुल ना भूलें तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि किसी भी इंडियन फिल्म की सक्सेस में फिल्म के गानों का खास हाथ होता है और खास कर अगर आपकी फिल्म में डांसिंग सूपरस्टार अलू अर्जन हो जिसका एक स्टेप भी स सेंसेशन बन जाता है तब तो फिल्म के गानों पर ध्यान देना उतना ही जरूरी होता है जितना की पूरी फिल्म पर और इसी खास जिम्मेदारी को निभाने के लिए मेकजने फेमस म्यूजिक कंपोजर देवी शंकर प्रसाद के दरवाजे खटखट आए हैं खबरे आ रही है कि देवी शंकर प्रसाद ने हाल ही में फिल्म में अलु अर्जन के कैरेक्टर को समझते हुए एक गाना बनाया है जिससे सूकुमार और अलु काफी जादा इंप्रेस्ट नजर आ रहे हैं ये सौंग जुलाए के फर्स्ट वीक में दर्शकों के लिए रिलीस किया जाएगा तो आपको बता देगी देवी शंकर प्रसाद इससे पहले भी अनंदम, कालू सुको वालनी, मन मधूदू, वर्शम और आर्या जैसी सक्सेस्फुल कॉमपोजिशिशन इंडास्टरी को द देना चाता है, और शायद यही कारण है कि सुकुमार ने अपनी पैन इंडिया फिल्म के लिए इन्हें चुना, क्यूंकि इस काम के लिए ऐसे कंपोजर की जरूरत थी, जिसकी धुन किसी भी इंडास्टरी के बैरियर्स को हटा कर पूरी इंडिया की ओडियंस पर एक जैस में से एक है, यू तो देवी शंक प्रसाद और सुकुमार को हमेशा ही एक किलर कॉंपिनेशन समझा जाता है, लेकिन रीसेंट सोचल मीडिया ट्रेंड्स के कारण अलू के बटा बमा सौंग की मैसिफ पॉपुलारिटी के बाद देवी शंक प्रसाद के कंधों की और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और आप हमें जल्दी से कमेंट करके बताइए कि आप इस धमाकेदार गाने को सुनने के लिए कितने एक्साइटेड है और साथ ही साथ फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चानल बॉलीक्राट स्यूडियोज को सब्सक्राइब भी जरूर करें आज की स्क्रेप्ट राइटर है उपासना पांडे बहुत-बहुत शुन की फिल्म पुश्पा ने मानों हर और पहल का मचा दिया है खासकर फिल्म के टीजर और पोस्टर में दिखे अर्जुन के इस नए रफ लुक ने मानों लड़कियों को घायल कर दिया और अगर वहीं बात करें लड़कों के बारे में तो उनके लिए तो स्टांडर्ड ही रेस कर दिये हैं वैसे भी अलू का नाम भारत के सबसे हांसम आध्यों में लिया चाता है और उसकी उपर से उन आपने नोठी की होगी कि हम कई बार आक्टर्स की तारीफ करते हैं वा यार रनवीर कपूर तो पूरे संजदत लग रहे हैं यार रनवीर सिंग ने कापल पाजी का क्या लुक लिया है हमको तो पहचान में नहीं आया कि पा में वह अमितार पच्छन ही थे लेकिन दोस्तों उसके पीछे हुई मेहनत को रगनाइस करना हम अक्सर भूल जाते हैं लेकिन टेंशन की बात नहीं है क्योंकि ये बॉलीगाट स्टूडियोस की नगरी है यहां किसी की भी मेहनत अंकही नहीं जाती और इसलिए आज हम इस रात से परदा उठाएंगे कि आखिर अलु अगर आपने पद्मावत में खिलजी के लुक से खौफ महसूस किया था या फिर हैदर में शाहित की लुक पर तालियां बजाई थी या फिर बाजी राव मस्तानी पाद्मावल जैसी फिल्मों के किरदारों सा लुक पाने के लिए मेकप टुटोरियल सर्च किये थे या फि को बता दें कि आप अंजाने में प्रिती शील के ही टालेंट को सहार रहे थे जी हां दोस्तों ये सारे के सारे आइकॉनिक पिक्चर और उनके ये आइकॉनिक लोक उन्हीं की देन हैं इतना ही नहीं मॉम हाकरे शिवाई हवाईजादा हाउसकुल 3 बाला पंगा अंदादु शिचोरे मुल्क पती-पत्नी और वो यसी कई ऐसी फिल्में हैं जिनके लंबी लिस्ट साथ हो जाएगी अगर हम उनकी टालेंट की बात करें तो अब आप इन सभी लुक्स को याद कीजिए और हमें ध्यान से बताईएगा कि आपको कौन सा लुक्त बेस लगा था साथी सा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर करें गया लाइक और शेयर और कर दीजिए करने वाले हैं बॉलिवुड में डेब्यू नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चानल बॉलिवराथ स्टूडियो के एक फ्रेश नए वीडि किया था अलू अजुन की पॉपिलारिटी और उनकी लास्ट हिट मूवी और उनकी अपकमिंग फिल्म पुष्पा राज को लेकर वो काफी ज्यादा तर्चा में घिरे हुए हैं अलू अजुन का न्यू रॉ लोग भी काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है वहीं मूवी क कि स्टोडी लाइन को लेकर काफी सारे रियूमर्स मारकेट में खड़े हो चुके हैं जहां मूवी को सेकंड पार्ट में रूलीज करने का सोचा गया है और डिडेक्टर ने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि इस मूवी में विलिन की एंट्री फर्स्ट मूवी प को इंस दिखाये गए हैं इस मूवी में अलु अर्जुन का रोल एक लॉरी ड्राइवर का बताया गया है अब सवाल यह खड़ा होता है कि लॉरी ड्राइवर ज्यादा अक्शन सीन्स क्यों कर रहे हैं यह बात भी काफी ज्यादा सुर्खियों में हैं वहीं इस फिल्म की ग पुषपाराज मूवी में चिट्टू डालेक्ट में फिल्म की सभी डायलोग्स बोलने हैं जिसके लिए अलु अरजुन अलग से एक लैंग्विज इक्सपर्ट से ट्रेनिंग ले रहे हैं ताकि वो सही तरीके से अपनी डायलोग डिलिवरी कर पाए पुषपाराज एक सा तमिल मल्यालम कंड़ और हिंदी लैंग्वज में रुलीज होगी पुषपाराज मूवी को लेकर अपने एक्सपीडियंस भी शेयर किया था उन्होंने बताया कि पुषपाराज में कुछ ऐसा देखनी को मिलेगा जो कि फैंस को काफी ज्यादा खुश कर देगा और पहले क पारी सामधानिया बरतते हुए टीम मूवी की शूटिंग कर रहे हैं साथ ही साथ अलू अरजुन के साथ काम करने में उन्हें काफी ज्यादा अच्छा भी लग रहा है अलू अरजुन की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि इस वेरी सिंपल एन स्वीट अक्टर उश्पा केरियों की सेट के बाहर काफी ज्यादा भारी माता में भीड एकठा हो गई सबीस ने अलू अरजुन का बड़े प्यार से मिले और इंटराक्ट भी किया सकेंड बेट के चलते पुश्पाराज की सूटिंग को काफी मुश्किल से पूरा किया जा रहा है अभी भी उसका कु मुवी की शूटिंग कुछ टाइम के लिए रुक गई थी ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि फिल्म एस पर स्केडियूल टाइम पर रुलीज कर पाना मुश्किल है तो न्यूज रिपोर्ट के नुसार रुलीज डेट पुस्टपोन भी हो सकती है और दूसरी रुली रुजन के फैंसे उने देर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए उनका शुक्रिया अधा भी किया उन्होंने अपने नौत हिंजन हिंदी और अधर रीजन के फैंस के लिए अपना ग्राटिट्यूड इंग्लिश लांग्विज में बताया और साथ ही हिंदी में भी उनक कि फैन फालोइंग भी बढ़ती जा रही है हिंदी ऑडियंस के बीच इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलने के बाद अलु अर्जन की बॉलेवुड में डेब्यू को लेकर बात चल रही है अलु अर्जन ने अपने एक इंटर्व्यू के दौरान बताया था कि वो अपना बॉ हिन्दी इंडी काफी मैसिव है और उस Count पर आज फेस्ट मैसिफ प्री रूलीस सक्सेस के बाद से ही लोने हिंदी इंडस्ट्री में अपना फैन बेस भी बना लिया है अलू अर्जुन हिंदी फिल्स को काफी ज्यादा पसंद भी करते हैं जहां बाकी तेलगू आक्टर्स अपने रीजनल इंडस्ट्री में ही रहना ऐसे में अलू अर्जुन हिंदी संद में काम करने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटन है उनका कहना है कि हर किसी की अपनी चोईस है और हिंदी इंडस्ट्री का काम भी उन्हें काफी इंस्पायर करता है फिल्हाल उनका फोकस अपनी साउट इंडस्ट्री की अपकमिंग म मूवी पर है सबसे ज्यादा कुष्पा राज पर है अलू अर्जन का बॉलिवूड में अजनियू कमर आने के लिए फिलहाल कोई मूड तो नहीं है मगर जल्द ही वो बॉलिवूड मूवी में नजर आ सकते हैं उन्होंने काफी स्क्रिप्स पड़ी है मगर उन्हें अभी तक कोई खास पसंद नहीं आई अलू अर्जन को पहले अर्जन रड़ी में कास्ट करने के लिए अप्रोच किया गया मगर अर्जन रड़ी का उस मूवी में काफी इंटेंस रोल था जिसके लिए उन्होंने मना कर गिया था उन्हेंने कहा था कि ये रोल उनके लिए नहीं है After that पुष्टास बात बताएं तो दोस्तो शदा कपूर के फैंस और हिंदी सिनिमा के लिए ये बात काफी जादा बहतरीन और एकसाइटिंग हो सकती है और इसी वज़े से फिल्म को काफी फिल्म और काफी बज मिल सकता है तो आपका इस टेक्नीक के बारे में पुष्टास की सारी फिल्मों का उनके फैंस तो लंबा इंददार रहता है भीके फैंस पूरी कोशिश करते हैं कि उनकी हर फिल्म ब्लॉग बच्टर साबिक है अब कुष्पा की ही बात कर लेको उनकी फैंस करीब दो साल से इस पिक्टर का इंददार कर रहे हैं जब से इस सिन का पहला कोस्टर रिलीज किया गया था आने वाले दिनों में कुष्पा का ट्रेडर भी रिलीज होने वाला है दोस्तों मैं आपको बता दू इस पिल में अलु अर्जुन की ओपोजिट नाशनल प्रस्ट कुष्मिका मान देना नजर आने वाले है कुष्पा में विलिन की तौर पर पहाद फजिल नजर आएंगे साथ ही इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे ही जिसको दुमाई तो सब कुष्पा आज इतने जादा लाइंग नाजन ने इस फिल्म में विल जौर पर अलु अर्जुन नजर आने वाले हैं और अलु अर्जुन का स्टार्डम ही कुछ ऐसा है कि उसकी हर फिल्में लगातार चल्चा में बनी रहे हैं अगर कुष्पा सक्सेस्पुल होती है तो उसका कुछ प्रेडिट अलु अर्जुन के मासिफ पॉपुलारिटी को भी जाएगा आज उन्हें सीरियों में बात करेंगी कि आखिर कैसे अलु अर्जुन साउथ से सूपर स्टार बन गए और क्यों उन्हें साउथ का चाईएट यंग आइकिन कहा जाता है अलु अर्जुन में जादतर काम साउथ इंडस्ट्री में ही किया है अभी तक वो बॉल्वूड की पीसी फिल्म में अपना डेबुट कर दे हुए नहीं दिए जाता हम उमीद करते हैं आने वाले जुनों में वो जज़ भी बॉल्वूड की किसी फिर में भी काम करेंगे तुल्हाल मैं आपको बता दू उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा था अज़ चाइल्ड आक्टर विजयता फिल्म के साथ उन्हें बच्पन से ही आक्टिंग और डांजिन का शॉप रहा था और इसी वज़े से उन्हें कई आडविटाइजमेंट्स भी मिलने इसके बाद Aaloo Arjun को उनकी टेहले फिल्म ने लिए जिसने घीट के डार नभाया था और वो थी गंगोंपुन गंगोद्री पिक्चर लोगों को काफी पसंद आई और इस फिल में अच्छा खाता बजिल भी किया था लेकिन अलू अर्जुन के करियर में तक से बड़ा टर्णिंग पॉइंट अब आया जब उनकी फिल्म आर्या को रिवेस किया गया अर्या को अलू अर्जुन के करियर का हब से तक तक से फिल्म पहा जाता है इस पिक्चर में उनके आक्टिंग स्किल्ट की काफी सराहना हुई थी इतना ही नहीं आर्या पिक्चर के बार अलू अर्जुन को कई अवार्ड से नवाजा किया था जिसमें फिल्ट पेर अवार्ड अब बात करते हैं कि आफिर अलु अर्जन को स्टाउथ का स्टाइलिश सूपर स्टार क्यों कहा जाता है तो दोस्तों मैं आपको बता दो साउथ इंडस्कें में जितने भी चेहरे हैं उसमें से अगर किसी के लुक्स को सबसे जाता अप्रिसियेशन मिलता है तो वो है अलु अर्जन खास कोर पर उनकी ड्रेसिक स्टाइल को लोग काफी पसंद करते हैं दोस्तों हम सभी जानते हैं आने वाले दिरू में अर्लु अर्जन की फिल्म पुष्पा रिलीज होने वाली है इस फिल्म के लिए उनके तमाम पैंस काफी एक्साइटेड है पुष्पा बेसिकली एक ग्यांग वार फिल्म होने वाली है, इस फिल्ब में हमें ये देखने को मिलेगा कि कैसे स्कांदर बुड की इल्लीबल दस्परी की जाती है और कैसे अलू अर्जुन सिल्म की शुर्वाती बवर में एक खराब इंसान होते हैं लेकिन बात भी उनके जुन्दिकी में काफी बदलावा ज़रता है आप पुष्पा की में कितने एक्साइड़ेड है हमें कमेंट इच्छे में जरूर बताइए अलू अर्जुन की मोस्ट अवेटेड अपकविंग मूवी तुष्पाराग जिसे सुकुमार ने जरेक्ट किया है चल ही थीटर्स में अपना कमाल दिखाने वाई है बावजुन इसकी ओडियंस अपनी एक्साइटमेंट कंट्रोल नहीं कर पा रही है इस मूवी से रिलेटेड बार-बार कोई न कोई अफवा हर बार मार्कित में नजर आ दी है जिस वज़े से फैंस के एक नई फैंस फियोरी बननी शुरू हो जाती है इस मूवी के लिए जहां टॉलीवुड के हाइस पेड एक्टर्स में से एक अलू अर्जिन को कास्ट किया गया है तो वहीं इस मूवी के बाकी की कास्ट और क्रू भी फिल्म इंडस्ट्री के टॉप मैंबर से चुरी होई है फिल्म प्रोड्यूसर ने अपने लेटेस इंट्रीव्यू में ये बात कंफर्म करी है कि फिल्म को दो हिस्टों में विलीज करा जाएगा ऐसा करने के बड़ी वज़े ये है कि फिल्म के शोरी में बहुत बड़ा टाइम स्पैन दिखाया जाएगा और इस स्पैन को एक मूवी में पूरे तरीके से दिखा पाना मुम्किन नहीं है इसलिए हीरो और डारेक्टर ने साथ मिलकर ये डिकायर किया है कि फुष्पा को दो पार्ट में रिलीज किया जाएगा क्या आपको भी ये कुछ सुना सुना सा नहीं लग रहा है ना ऐसा नहीं लगता कि पहले भी एक मूवी में ऐसा हो चुका है जी हाँ बलकुल सही सोचा आपने मेगा ब्लोगबस्टर पाहु बली मूवी में भी यही हुआ था फिल्म के आखिर में फिल्म की बैक स्टोरी लाना और पूरी मूवी को रिवर्स में ले जाना ऐसा कॉंसेट पहली बार ही किसी मूवी के जरिये दिखाया गया है कहा जाता है कि गाना है तो मूवी सुपर ही और जहां इस गाने की पूरी प्रेडक्शन, टॉप म्यूजिक, डिरेक्टर, फ्रेड्यूसर और ओस्कर बीनिंग स्टार के पास हो अगर ऐसा होता है तो इसे मूवी का हिंदी ओडियंस के साथ काफी गहरा कनेक्शन बन जाएगा अब ऐसा करने की एक वज़े ये हो सकती है कि अलू अर्जुन वैसे ही अपने हैंसम और डैशिंग लूप के लिए काफी पॉपुलर है और उनके हैंसम होट लूप्स और परस्नालिटी एक आम बात हो गई है ऐसे में उनके पोस्टर में वही सेम लूप दिखा कर ओडियंस के बीच इतना तुरेश पैदा नहीं होता टॉलेवर के मोस् टैशिंग स्टार अलू अर्जुन अपनी अपकमिंग मूवी के लिए काफी जादा इसाइड़ है और पूरी ट्रेलर में बहुत जादा पोश्ट है फिल्म का ट्रेलर 70 मिलियन द्यूस क्रॉप कर चुका है जिसे पिल्म की पूरी टीम काफी सादा खुछ है फिल्म के रिलीज से पहने ही इतनी बड़ी काम्याभी मिलना काफ इंड़्स्ट्री के लिए एक आम बात होती जा रही जादा मुवी के ट्रेलर में कोई राइड़ अब नहीं है इस अलू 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 के एक्शन पीन, लुक और फाइडिंग सीक्वेंस में ताफी तहर का मचा दिया इस निवी पोव मेरे लुपरेस्ट में शूट किया गया जहां हाइप पुलिस कोस्ट और कम्पीट से क इस प्रत्री पर काम किया गया था क्या जाते ही कि इंटर्नाशनल प्रिव प्रियू और साथ के शायर से इंटर्नाशनल ओडियंस को भी लुपाने के लिए तुछ्वाराज की कामरा हैंगलिंग के लिए जूस किया गया है पॉलिश क्यामान मीरुस्राव गुबार प्रेजेंट को जिरा रोसके निरुस्राव पो इंडिया में पॉलिंग का जाता है एक एक जो कि मुस्ती तले को फिल हंदक्षी इंटर्नाशनल में काम कर दी है मीरुस्राव इसे तले क्या है इदम बुदी जिसको विक्रम कुमार ने डिटेक्ट किया था उसके लिए एज़नावर को इसनी काम कर चिके है उस फिल्म में मीरुस्राव के काम से इंप्रेस्ट होकर ही सुकुमार ने अपनी अपकमिन पिल्म पुछवाराज के लिए निम्प हायर किया मीरुस्राव भी पिल्म में इस्सा बनने का यह मौका पाकर खुश नजर आ देए और फैंस भी ये खबर सुनने के बाद काफी ज़ादा खुश पेंगे लेकिन ये खुशी के पल्स जादा समय तक नहीं घर पाई थी सुतरों के मुताबिक खबरों के अनुसार पुरुनों पैंडमिक की वज़ते बुबाफ में जा रही है और उन्हें रिप्लेज करने की बाते चल रही है बता दे कि अलू अर्चिन मीरुस्राव के साथ काम करने के लिए काफी ज़गा एक्साइट है और यह एक्साइटन मीरुस्राव के एफ़र्स में भी देख रही है थी ट्रेलर लॉंच के दौरान मीरुस्राव ने फिल्म की काफी तादीश की चीज़ी थी और फिल्म के हर इवन पाद चाहे वो फिल्म शुरू करने से पहले हो या पिर कई पूचा सरेमनी को या फिल्म का सेलेडरेशन की ना हो उसका हिस्ता जरूर बते भी लेकिन अब उन्हें जाना पढ़ रहा है इंटर्नाशनल ट्रावल में सेस्टी बनी लहने के लिए इससे लिए सबी रेस्रिक्शन और गाइलेशन को फॉलो कटे हुए उनको एक फिल्ग ट्रावल जोन में रखा हुआ है यह एक्रेक्स फिल्म पर गहरा अज़र डाल सकते हैं कि फिल्म के टीजर से भी फिल्म का गहराई और प्रिल्ट का काफी पड़त चलता है अब क्या नियु क्रामरामन इस लेवल को मैच कर पाएगा अब क्या प्रिल्म पर गहराई अपना कमार के खाच पिल्म में अपनी नाउचन के बात से ही मीडिया में संसमी मचा रहा है कभी फिल्म की हिरोई तो कभी फिल्म का गाना पिल्म आए दिन किसी ना किसी कारण से हेड्लाइन से रहती ही है इंसारी अपेज की इंफोमेशन को हम आपको अपनी पिछली वीडियो में देख भी चुके हैं लेकिन आज हम वो बेसिक इंफॉमेशन शेर करेंगे जिसना जवाब तो सब चानना चाते हैं लेकिन पता किसी को नहीं है ऐसी कौन सी सीक्रेट खबर जान दे के लिए हमारी वीडियो को एंड तक देखें और अगर आपको हमारा वीडियो पस लाइप उस लाइप और शेर करना दिल्कुल नहीं हुदे जबसे को इनकी अनाउंसिन हुए है एक सवाल में सब के मन में भॉकर रहा है आपे फिल्म का नाम कुष्पा जीक्यों कुछ और क्यों नहीं क्या किसके पीछे कोई सीक्रेट वज़ा है इस बारे में कई क्योरी देखें कुछ के अपॉड़ी? कुष्पा फिल्म में अर्चुन की मा का नाम कुष्पा हो सकता है जितसे हो बहर प्यार करते होंगा और अजिन की बहुत के बाद मि- इसलिए अनकी यादों को मैशा अपने साथ रखने के लिए उनोंने अपना नाम पुष्पर भी रखने के तो कुछ का कहना है कि क्या पता। ये लीडिंग लेडी रश्मेका का नाम सेकुलेशन की हट तो तक तक होगी जब उनने ये कहा कि क्या पता डिरिक्टर सुपरमॉज राजश्किता के बड़े पैन इसलिए ये नाम रच दिया गया, you know, कुश्पा, I agree, dear. पर हमने ये गुश्की सुलजार ही ली, अक्चिली इस नाम के पीछे बड़ा ही सिंपल का कार है, जितना डीज में जाकर फैन्स के सोचा, उसकी मेहनत मेकर्स ने नहीं दी, फिल्म में अल्यू अर्चिन के कैरेक्टर कर नाम कुश्पा किनारायन रखा गया, जिनें सब प्या सेशा चलम में प्रॉमिन स्मगलिंग पर पेस है, अगर ऐसा होता, तो खुश्पा और केजियर्ट में एक और सिमिलारिटी हो जाते हैं, क्योंकि केजियर्ट का भी ये नाम इसलिए रखा गया, क्योंकि पूरी कहानी इस पर पेस थी, केजियर्ट पर किसका राज होगा, श हलो नमशकार, आप सबसे का, सौगत आप सभी का, बॉलिक राज स्टूडियोज में और में हूँ आपके साथ अनुश्कतियागी, तो दोस्तो आज बात करेंगे, आज की फैवरिट और मोस्ट आइलेशन डाशिंग आक्टिर अलु अर्जुन की मोस्ट एंटिसिपेटिड मोवी पुषपराज के बारे में, दोस्तो पुषपराज के टीजर जब से रिलीज किया गया है, और अपने बोधे पर टीजर के सक्सेस्फुल लांच पे जब से अलु अर्जुन ने अपने नौध इन फैंस और अधर स्टेट फैंस के लिए इंगलिस में स्पीश देते उन्हें धन्यवाद कहा है और इतने सबोर्ट के लिए उनके शुकर गुजार हुए है, तब ही से ही दोस्तो नौर्ट साइड में भी अलु अर्जुन का क्रेज दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, दोस्तो अलु अर्जुन के अबकिमिंग इस ड्रामा आक्शन फिल्म में स कंपोजर देवी श्री परिशाद के साथ, उनका काफी टाइम बाट किलाबरेशन हुआ है, इसे पहले सुकमार और अलु ने साथ में दो ब्लॉक बिस्टर मुविस करी थी जो कि की आर्या और आर्या का सेकंड सीक्विल, आर्या ट्यू और ये बास सभी जानते हैं कि स्टा अलु अर्जन का एक किरदार समगलर के रूप में नजर आएगा, तो वहीं दूसरा किरदार बिस्निसमैन के तोर पर दिखाया जा सकता है, अगर दोस्तों कुछ पर आज के नए और पुराने पोस्टर्स को देखकर अलग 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 रूपस पर उनके डबल रोल होने के लगाई जा रही है, ट्विटर पर एक पोस्टर को लेकर एक फान ने अलग रूपस के डबल रोल होने की बात कही थी, दोस्तों इस बात पर अभी तक डिरेक्टर सुकमार ने कोई भी क्लारिफिकेशन नहीं दिया है कि आखिर ये बात सच है या जूट, अगर इस बात को स इसी खानी इस बात पुछ पर आज में रिपीट तो मही की जाएगी, स्ट्रॉंग यूमर्स की बात की है कि अलू अरजन का दूसरा रोल आजब बिस्निसमैन होगा, अब दोस्तों हो सकता है कि उस बिस्निसमैन के सच्चाई पता लगने के लिए लॉरी ड्राइवर अलू अरजन को बिस्निसमैन बना कर माबिज दिया चाया, जहां से उनके दंगे को अपरेट किया जाता हो, अब दोस्तों रूमर्स में कितने सच्चाई है, वो तो अब फिल्मेकर्स प्लेयर करेंगे, तब ही पता चलेगा, वंडर मुवी रिलीज होने का तब तक इन्तजार करन पड़ेगा सबी को, दोस्तों इन सबी खबरों से अलु अरजन के फैंस काफी जाद एक्साइड़ हो रहे हैं, आप दोस्तों बात करें कि अखर अलु अरजन अपने फैंस के लिए कितने खास क्यों है तो इसका जवाब आप जल्की खुछ समझ जाएंगे, दोस्तों एक इ घर गए थे, बॉलिवुद स्टार से आक्तस के मुकाबले फैंस के साथ ज्यादा कनेक्टिड रहते हैं और यही वज़ा है कि नौर्थ इंडिया में भी साउथ आक्तस के इस नेचर की वज़ा से उनकी वाली थी, लेकिन COVID-19 के चलते अभी अपनी तेह तारिख में रिलीज को ज़रूर रिलीज होगी, इस फिल्म की कहानी को लेकर भी काफी सारे रूमर्स पैल रहे थे, सब अपने अपने तरीके से कहानी अजियूम करने लगे थे, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दू, शिरवात में अलो अर्जुन एक बिजनसमैन के रोल में नज़र आए यंकर बस बन चुकी है, और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे, अब तक जब हम उन्हें टीवी में देखते थे, उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे, लेकिन आप ठीटर मज़ा आ लेना होगा, तो मज़ा तो आये गा ही, इसक खबरे देनी पड़ती है का फिल्म रिलीज हो रही है, तो प्रमोशन अच्छा खासा होना चाहिए, इसलिए हिंदी ओडियंश के लिए स्पेशल ही अलु अर्जुन मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि दौर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है, लेकिन ये फिर्स टा प्रमोशन हो सकता है, तो सोचे अलु अर्जुन अगर कपिस शर्मा शोग में पहुंच गए तो कितना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों, ये बात वाकई बहुत बड़ी एकसाइटमें भरी है, और इसके अलावा आपको बता दे कि फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत रश्मी का मंदाना इसमें निजर आने वाली है, विजह सेतु पती है, और विलन का नाम भी रिवील कर लिया गया है, सूरिया जो की अलु अर्जुन के साथ और भी फिल्मों में नजर आ चुके हैं, तो वो विलन का किरदार करने वाले हैं, साथ ही सुकुमार इसे डारेक् सामने आई है, वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है, जिसमें की अलु अर्जुन की जो शर्ट है, चेक शर्ट दिख रही है, साती उनके हाथ में स्टील की घड़ी है, जो के 80s के दोर में पहनी जाती थी, तो उसी टाइम का यह दिखाया जाएगा अंदर प्रदेश के ज अगी औरा उनका दिख रहा है, बहुत ज़ादा एक्सप्रेसिव अलु अर्जुन नजर आ रहे हैं, और फिल्म में इसी तरह का धमाल मचाते वे नजर आएंगे, फिल्म में आक्शन बहुत भरपूर होने वाला है, तो दोस्तों, आपको कितना अंतजार है अलु अर्जु झुश्पा का ये जरूर बताएए और ये नौर्थ में कितना बड़ा धमाका मचा आएगी, आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है, बोक्स ओफिस के लिए हाथ से, नीचे कॉमें सेक्शन में अपनी राही जरूर लिखिएगा और इसी तरह के दुसरे अपडेट्स क मेरी यही प्रॉब्लम है सर, मारता ज्यादा हूं गिनता कम हूं, गिन कर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है, फाइटिंग है, सर मैं ऐसा ही हूं, भूख लगती है तो पेट पर खाता, नीन दाती है तो जी भर सूता हूं, और गुश्सा हूं अलु अरजुन के अपकमिंग फिल्म पुश्पा कितने करोड का कलेक्शन कर सकती है, क्या ओपनिंग रह सकती है पुश्पा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुश्पा को, हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं, बॉलिग्र सुकुमार डारेक्ट कर रहे हैं लेकिन सुकुमार बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंटे कड़ी सिक्यूरिटी रख दी है और जिसने भी लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने पाजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीज की जाएगी और पहली बार अलू और जुन हमें हिंदी में भी बड़े परदे पर नजर आएंगे तो बॉक्स ओफिस प्रेडिक्शन की अगर हम बात करें तो अभी से अनुमाल लगा झाट करोड का अगर हम बोले अलग भाशायों से जो बाकी भाशाओं में रिलीज हो रही है उससे 60 करोड यह occupy कर ही लेगी इतना collection यह कर ही लेगी में हिंदी की बात करें तो हिंदी में यह total collection packaging होवरॉल कलेशन की बात करें में तो 200 अधाइसों करोड यह फिल्म आसानी से कम लेगी वलडबाइट की बात करें तो 20 करोड का ये mkलेक्शन करेंगी पहले दिन तो इस भाइल चैनल से लाइफटाइम कलेक्शन कि आयम बात करें तो वर्डवाइटे करोड काango कि कमािकर ह Brandon है हिंदी ताम्ल टम्ल तैaldPass,'ique कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्मे हैं उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो व प्रश्मी का मनाना दजर आने वाली है और इनकी केमिस्ट्री और लेडी बहुत ज्यादा पसंद की जाती है फिल्मों में तो दोस्तो इतना तो यह तै है कि यह फिल्माल ही मचा पाएगी और सेंडल वुड जो लकडी होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाया जाए अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली है रश्मी का दर्शकों को क्या इस नए के दास से बदल चाहिए अभिनीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलो अरजन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग क्या थी बड़ी वज़ा इसके पीछे नमस्कार दोस्तों मीरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिगराफ स्टूडियो में आज इस वीडियो में हम फिल्म पुश्पा से जुड़े कुछ नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं तो इस वीडियो को एन तक जरूर देखें अपनी खुबसूर्ती और रश्मिका जल्द ये अलु अरजुन की हिरोईं बनने जा रही है और दोनों की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीरशक है पुश्पा जो फिल्म में अलु अरजुन के किरदार का नाम भी रहेगा और ये फिल्म आंगरपरदेश की जंगलुक से लाल चंदन की सम फिल्म में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नेत्री 24 साल के सभी नेत्री ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाचल से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबो के साथ सारी लेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉग बस्टर फिल्म में फिल्म पुश्पा में रशमिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रशमिका ऐसे अवतार में दिखेंगी हमेशा ग्लामरिस अंदाज में देखी गया भी नीत्री अब करनी जा रही है गाओ की गोरी का किरदार फिल्म में वे गाओ की एक गरीब लड़क भी ले रहे हैं वही केजी एक किशीना यानि श्रीनिदी शिट्टी के बाद अब कंणर ब्यूटी भी चल पड़ी है तमल सिनिमा की तरफ जल्दी रशमिका तमल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं शॉइद कपूर की अगा आक्रिस पर जी हा संजलीला भंसाली जिन्होंने राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके संब और देवदास से बदला कि फिल्म गोलियों की रासलीला रामलीला बाजी राव मस्तानी और पदमावत ने डिपिका के करियर को ऐसी किक दी जो शायद सल्मा अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अप संजलीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोई ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुख गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीशक के साथ आईगी अभी तक बता नहीं गया है अलू आजून फिल्म पुष्पा के डारेक्टर सु कुमार के साथ अपनी सबसे पहली शुपर एक लिए कर चुके हैं और पुष्पा को मैध्री मेकल्स बैनर्स बैरोल के कर रहे हैं और जो अलू आजुन और डारेक्टर को और तलाश्रवा के साथ फिल्म हा आपको उर्वशी रोटेला का गाना डैडी मम्मी हैनी घर पे याद है उस गाने के म्यूजिक डारेक्टर ही भी प्रसाद ही है सुकमार की राम चरण के साथ हिट फिल्म रारंच थलम में भी देवी श्री प्रसाद का साथ था और रश्मिका की कई फिल्मों में भी प्रसाद म्यूजिक डारेक्ट किया है एक इंटर्व्यू के दोरां म्यूजिक डारेक्टर देवी श्री प्रसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात ये है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटि को लियान में रखते हुए निर्माताओं ने जनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या बनेंगी रश्मे का भंसाली की हिरोई कहीं फिल्म पुष्पा कीजिए फू से क्लाश तो नहीं करेगी आपको क्या लगता है हमें अपने जवाग कमेंच करके जरूर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमाया चानल बॉलिग्राफ स्थूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिंद्र पुष्पा फिल्म की स्टोडी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साउथ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतर इन फिल्म के साथ तेजी से पॉपलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एन एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो एक्टिंग एन डिरेक्शन एन फॉर्डर बजेट हो इस एफर्ट का रेजल्टेन है कमाल का सिनमा जिसके काफी चाहने वाले है तो हम सेफली ये कह सकते है कि कॉन्टेन के मामले में अब बस बॉलियूट ही नहीं बल्कि साथ में ही कई डीजियनल सिनेमा भी रेस में आ चुके है और कई केसेस में तो बॉलियूट से बड़िया कॉंटेन परोस रहे है हर तपके से जुड़े लोग अब साउट सिनेमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउट स्टार्स की फैन फॉलईंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है पर इधरुदे ज्यादा ना भटक के सीध्याद है मुद्दे पर स्टाली स्टार अलु अर्जुन की और कनाड़ा क्रॉश रश्मी का मंदाना की फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे है एक लॉरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपिसद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओर्डियंस हो वहाँ क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आईए डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउन रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ओफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैन अलूट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहां वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आने के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजुन इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलु अर्जुन और रश्मिका के कैरेक्टर की तो पहले से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फ्लिक्ट होगा अर्जुन की बहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलु मर्डर का पता लगाते हुए फॉरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लिशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फॉर्स में इसलिए अलु अर्जुन खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चल पता है घमासा नियुद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यहीं नहीं बल्कि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते हैं पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे हैं अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए आपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनम दिन के मौके पर अलु अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार अलु अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत अपने सूपरस्टार को बड़े पर देखने के लिए क्योंकि साउथ समेथ नौर्थ में भी अलु अर्जुन की तगडी फैन फॉलोइंग है मेकर्स वारा अलु के जनम दिन के मौके पर अलग अलग भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया था जिसमें की अलु जीत चुके है और प्रतिशील ने हैदर, मौम, 102, नौट आउट, ठाकरे, शिवाय, हवाईजादा, हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टेस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फिल्म में भी उनको लुक देने के लिए प्रतिशील बहु अनौंस कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुलहाडी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे है उनके साथ बहुत सारे लोग दिख रहे हैं वो इक पेड़ पर बैठे हुए है और साथी अलो अर्जुन ने कि उनकी फिल्म पूस्टर है वो शेयर किया है और पीछे से आप देख सकते हैं और लोगों के हाथ में भी कुलहाडी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथी अलो अ अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत जादा एक्साइटेड हैं वो फिर से वही मैजिक क्रियेट करेंगे वहीं दोस्तों आपको बता दे पुछपा एक एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डारेक्ट कर रहे हैं सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी काउम में नजर आएंगे यह फिल्म लाल चंदन यानि कि सैंडल वुर्ड जो लकडी होती है उसकी तसकरी पर आधारित है फिल्म की प्रिष्ट भूमी सेशा चलम के जंगल के इर्दगिर्द गूमती वही नजर आएगी यह आंधर प्रदेश में पूर्वी घाट के पहाडी शेत्र का हिस्सा है यानि कि बच्छी अची लोकेशन आपको फिल्म में दिखेगी और इसमें विज्य सेतु पती और अलू और जुन एक दूसरे के आमने सामने होने वाले है यानि कि खदनाना के आक्शन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतशार है पुष्पा का नीचे कॉमें सेक्शन में जबर बताएगा फिल्हाल पता ही चल गया है 13 अगॉस को ये फिल्म होने वाली है तो आप कितने एक्साइटेड है इस फिल्म के लिए जल्दी से लिग डालिये नीचे कॉमें स अए प्रिलर फिल्म है जोसे डारेक्टर अलेका सुकुमार ने है । एक। मधरीटर ने अपना टेव्याइटर कर्या कि द्वारा किया था और यह फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड आक्टर्स अलू अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती बाबू प्रकाश राज धनंजे सुनील गिरीश उ रिलीस किया था फिल्म पुष्पा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है फिल्म को तेलबू तमिल मल्यालम हिंदी और कनेट वर्जिन में डब्ड किया जाने वाला है जैनवरी 2020 में पहले डारेक्टर सुकुमार का प्रोजेक्ट अनाउंस किया था मेहेश बाब पुष्पा की पूरिस ने किया था बाद में अलुरुअरजू ने प्रोजेक्ट साइंड किया सूकुमार के साथ उनके फिल्म में एस लीड अक्टर काम करके सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबोरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लाउंच किया गया था उक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डिरेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था केरला के एथी रैपिडली फॉल्स पर फिल्म पुष्पा का फर्स केडिूल केरुला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड नाइटीन पैंडमे की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चर्चा में थे इंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पाठ बन गए रश्मिका मंदाना को एपरिल 2019 में आज़ लीड आक्टर कास्ट किया गया था और जगापती, बेबी और प्रकास्ट राज को की रोल्स करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कनड़ा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था इतनी सी बात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर मारता ज्यादा हूं किलता कम गिल कर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग तवड़ी है फाइटिंग है सर मैं आसा ही हूं लोग लगती है तो पेट पर खाता नीन दाती है तो जी भर सोता और गुश्सा आता है तो लोग कर लगता पुश्पा निन दाता है? बॉलिवुड में अपने करियर की शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉन्ट्रिबूशन बॉलिवुड को रश्मे का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं अनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल बॉलिग्राश वीडियो में तो चलिए प्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में एसस राजा मॉली की फिल्म बाहु बली तब बिग्निक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वर्जिन की प्रडक्शन करन जोहर के धर्मा प्रडक्शन ने किया था उसके बाद बाहु बली स् ओको भी एक पैन-इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्मे महीं रादेशाम और आधी पुरुष और साथ में नाच एश्विन की की फिल्म के बहुत धमाकिदार निंडिया रिलीज हुने वाला है साउथ इंडियन एक्ट्रस ने कहीं बार बnd में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्रीदेवी जया प्राड़ा एश्वर्या राय असिन दिपिका पादुकोन तापसी पनु जैसी को जब नेत्रिया अमाब सफलता पा चुकी है बॉलिवुर में वही सिल्क स्मिथा सॉंदर्य काजल अगरवाल तृशा कृष्णन जैसी अभी में अभी अभी साउथ में विजे की बहुत प्रसिद्ध और साथी साथ साथ नाम आता है प्रश्मिका मंदाना को मिला था यह क्रेष पहले देशा पारटनी को मिला था रश्मिका मंदाना एक के.आ उसके सांग काम करके अपने कारियर में खूब तेजी से आगे बढ़ रही हैं तेलगू, तम्मिल और कनड में अपने फिल्मी कारियर को मजबूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती हैं कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी, RSVP के सारे फिल्मे और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कह दिया था, इसमें उनके ऑपसिट होंगे सिधात मलहोतरा, मगर हाल ही में सिधात मलहोतरा का करियर इतना स्मूद नहीं जा रहा, हाला कि वो अलग तरह की फिल्मों में एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर उनके प्रयाज ज्यादा काम्याब नहीं हो पा रहे, तो इसलिए रश्मिका अपने बॉलिवुद डेब्यू को और भी मजबूत बनाने के लिए एक बड़े हीरो के ओपोसिट फिल्म ढूंट रही थी, और इसी वक्त उनके कानों में अलू अर्जुन की एक फिल्म आई, अलू अर्जुन के साथ जब उन्होंने काम करने का मन बना लिया, तो उनकी ख्वाइश पूरी भी हो गई, और तब ही उन्होंने इस फिल्म को पैन इ दोस्तों साथ फिल्म के एक्टर अलू अर्जुन, इस वक्त फिल्म इंडस्टी की सबसे चर्चित एक्टर है, उनके पिछले फिल्म अला वैकूंट पूरम के धुवाधार सक्सेज ने उन्हें पूरी दुनिया में यानि की पूरे देश में चर्चित कर दिया है, बहले है अब अलू अर्जुन अपनी अग्ली फिल्म पुष्वा को लेकर बिज़ी है, जो पैन इंडिया रिलीज होनी वाली है, इस फिल्म को मेकर हिंबी, तमिल, सल्गूप का नर्ड और मल्यालम लैंग्विज में रिलीज कर रहे हैं, ऐसे में अक्टर को लेकर खबरों का बाज अब अलू अजुन से जुड़ी एक और जिल्चस खबर सामने आ रही है, जिसे सिलकर उनके फ्रैंस का ट्रेग साथवे आस्मान पर पहुच जाने वाला है, दसल अलू अलू अजुने हाली में KGF डारेक्टर प्रशान मील से मुलकात की है, वो हैदराबाद में आज से उन पर प्यार बर्शानी के लिए धन्यवाद भी कहा, जिसके बाद वो ऑफिस के अंदर चले गए, इसके बाद से खबरों का बाजार गर्म है कि अलू अजुन और प्रशान मील की ये मुलकात किसी आने वाले प्रोजेक्ट पर बात करने को लेकर है, इस खबर पे अलु सिटिंग स्टेज पर है, क्या इसके बाद प्रशान मील, अलु अजुर्शन अग्री पिन की तेयारी करेंगे, इस जवाल का जवाब उमीद है कि जल्द मिलेगा, वेल दोस्तों, आपका क्या कहना है इस मीटिंग के बारे में, नीजे कमिंग बॉक्स में अपनी राइशी क्या बॉलिवोड में भी एक सूपस्चा बनना चाहते हैं, अलु अर्जुन, और क्या बॉलिवोड में अपने कदम जमाने का इरादा है इनका, तो आईए जानते हैं आप सभी को वो भाषा समझाते हैं ना आप सभी को समझाता है कि वो लोग क्या बोल रहे हैं, पर आप इन फिल्मों को देखना बड़ा इंजॉय करते हैं और वैसे हम कई सारे तीवी चैनल्स पर ये भी देखते हैं कि साउथ फिल्मों को हिंदी डब करकर दिखाया जाता है तो दोस्तों अलू अर्जुन, सुधीर बाबू, महेश बाबू, रजनिकांत ऐसे नाम तो हम सभी ने सुने ही हैं उस फिल्म को भला किसने मिस किया होगा लेकिन जिस तरीके से इन आक्टर्स को साउथ में पूझा जाता है उन्हें वो रिकगनीशन, उस लेवल कार रिकगनीशन बॉलिवुड में नहीं मिल पाता है दोस्तों, आप सभी को एक मज़े की बात अगर मैं बताऊं तो वो ये है कि रजनिकांत को पूरे साउथ में इस तरीके से पूझा जाता है कि जब भी उनकी फिल्म रिलीज होती है, तो वहाँ पर पूरी नेशन वाइड हॉलिडे डिकलेर कर दी जाती है जी हाँ, और साउथ इंडियन फिल्मों का बिजनेस जरा बड़ा है, यहाँ पर बॉलिवुड में भी इन फिल्मों को बहुत ज्यादा देखा जाता है तो जब साउथ के मेकर्स ने यह देखा कि लोग फिल्मों को इतना प्यार कर रहे हैं, तो उनोंने सोचा कि क्यों ना इन फिल्मों का हिंडी डब करकर रिलीज कर दिया जाए तूनाइन फिल्मों को सिनमा घरों में एज हिंदी डब रिलीस कर दिया जाए ऐसे में हम साहूद की इन फिल्मों का मज़ा अपनी चुनी हुई भाशा में अपने पास के नजदी की सिनमा घरों में भी देख सकते हैं तो इसी बात को ध्यान में रखकर बाहूबली फ्रेंचाईज और KGF फ्रेंचाईज ने फिल्मों को डब करकर सिनमा में रिलीस किया है और यहां तक कि साहू जैसी फिल्मों में हिंदी अक्टर्स को भी लिया गया है साउथ के मशूर आक्टर अलू अर्जुन अभी तक इस सब को नोटिस करते आ रहे थे वैसे तो उनकी ओडियन्स, तमिल ओडियन्स, सन्नड ओडियन्स यही सब लेकिन अब वो अपने इस टागेट को बदलना चाहते हैं हागी में एक इंटर्व्यू में अलू अर्जुन ने बॉलिवूड की तारीफ की उन्होंने कहा कि उन्हें बॉलिवूड एस्पिरेशनल लगता है और यहां तक कि उरी जैसी फिल्म की तारीफ दिखी उन्होंने कहा कि अगर उनको कभी उरी जैसी फिल्म ओफर की जाए तो वो उस फिल्म को जरूर करना चाहिए यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि तमिल फिल्म अरजुन रेड़ी ऐसी फिल्मों में वो काम नहीं करना चाहते इसलिए वो अब कुश्पा को पैन इंडिया रिलीस दिलाने वाले जिसकी वज़ा से वो फिल्म बॉलिवुड में रिलीस कर दी जाएगी तो अब ये देखना बाकी होगा कि कितनी तेजी से अलू एंख्ली मारते हैं बॉलिवुड के मारकेट में और आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा तब तक के लिए हमारे चानल बॉलिवॡ स्टूडियो को सब्स्क्राइब करना ना भूरें और मैं जैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से विदाव क्या अलु अरजण की फिल्म पुष्पा में होने वाली है और वशी रौतेला क्या होने वाली है पुष्पा के खास बाते कब तक ये फिल्म रिलीज होगी है हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं बॉलीक्रास स्टूडियो मैं सोनी का जया है पुष्पा की लगातार अपडेट हम आपको देते ही रहते हैं एक और अपडेट सामने आई है पुष्पा की और इस फिल्म में एंट्री हो चुकी है उर्वशी रौतेला की जहां सेट से भी बहुत सारी तस्वीरे लीक हुई थी और जब लीक हुई थी तो सुकुमार जो की इस फिल्म के डिरेक्टर है वो नहीं चाहते कि कोई भी तस्वीर सामने आई इसलिए उन्होंने टाइट सेक्यूरिटी कर ली है कि सेट से कोई भी तस्वीर बाहर ना जाए वो बहुत बड़ा सरप्राइज देने वाले हैं इस फिल्म के जरीए आपको बताते हैं अलु अर्जुन का जो लोग है वो काफ़ी कमाल का है अलु अर्जुन के इसमें करली है नजर आ रहे हैं और चेक शॉट नजर आ रही है नाइंटीज का दौर दिख रहा है इस फिल्म में वो जंगल का पूरा शूट है और साथ ही आपको बता दे इसमें सेंडल वोर्ड जो लकडी होती है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाई देंगे अलु अर्जुन और इसमें विजय सेतु पती भी एहम भूमिका में नजर आने वाले है वो पुलिस का करदार करने वाले है औ और शायद अलु अर्जुन कैसे बचते हैं उनसे यह सारी कहानी होगी रश्मे का मंदाना अलु अर्जुन के अपॉजट इस फिल्म में नजर आएंगी वहीं आपको बता दे अलु अर्जुन की पुश्पा एक प्यान इंडिया फिल्म होने वाली है निकि पहली बार बड परदे का अनुभव किस तरह से होगा जब ग्रैन एंट्री होगी और इसमें खाली एक जब एंट्री होनी है अलु अर्जुन की उस पर 6 करोड का बड़ा खर्चा किया गया है बहुत ही धमाकेदार इसको बनाया जाएगा इसमें आक्शन सीन्स भी कमाल के होने वाले हैं द दोस्तों कितना इंतजार है आपको अलु अर्जुन की फिल्म पुश्पा का नीचे कमें सेक्शन में जबर बताएगा फिलहार उसकी शूटिंग चल रही है और अगले साल तक इसे रिलीस किये जाने का प्लान है तो लिखे नीचे कमें सेक्शन में कितना इंतजार है पुश्पा के विलियोन और क्यों हुए है वो इतने मशूर वहीं कैसी है पुश्पा के हिरोईन रश्मी का मंदिना की आने वाली फिल्मे नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पलग गुपता है और मैं आपका स्वागत करती हूं बॉलिगराफ स्टूडियो में आज हम बात करने वाले हैं फिल्म पुश्पा से जोड़े कुछ ना अपडेट तो इस वीडियो को एंद तक जरूर देखे अगर हम आपसे पूछें कि आपकी पसंदिता हिरोईन कौन है या फिर कौन सी आक्रस है जो आपकी करेंट क्रश है तो किस आक्रस का नाम लेंगे आप कहीं ये नाम साउप की ब्यूटिफुल और क्यूड आक्रस रश्मिका मंदना का तो नहीं कंडर सिनेमा की खूबसूरत लोग प्रिया आक्रस रश्मिका मंदना के फांस को उस वक्त सबसे बड़ा सर्प्राइज मिला जब सर्च इंजिन गूगल ने आक्रस को नाशनल क्रश ऑफ इंडि ट्विटर अकाउंट से शेर भी किया उन्होंने इसके साथ लिखा मेरे फैंस वाकई लिजिनरी हैं मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे लोगों से इतना प्यार मिलेगा मेरा दिल मेरे फैंस के पास है चौबीस साल की रश्मिका दक्षिन भारत के अलावा उत्तर भारत मे भी काफि लोग प्रिया है रश्मिका ने कंडर तमिल और तेल्गू फिल्मों में काम किया है और रश्मिका ने 2016 में किरिक पार्टी फिल्म से कंडर सिनिमा में डेब्यू किया था इस फिल्म में रश्मिका की अदाकारी खूब पारीफ की गई थी और फिल्म उस साल की सबस क्योंकि महस 24 साल की ये अभिनेतरी साउथ की टॉप आक्रिस में गिनी जाने लगी है और बड़े बड़े नामचीन आक्टर्स के साथ रश्मिका की जोड़ी बनाए गई जिसमें एक नाम फिल्म पुष्पा का सामने आया और पुष्पा में रश्मिका साउथ के मशूर अभ अभिनेता अभिनेता सूर्य जो अपनी हाल ही में रिलीज हुई फिल्म सौरवाई पोट्रो के सफलता के बाद अगले फिल्म पर फोकस कर रहे हैं और उनकी 40 फी फिल्म होगी ट्विटर पर पहले ही घोशनी की जा चुकी है कि अभिनेता निर्देशक पंडी राज के साथ फिल्म कर रहे हैं और फिल्म में सूर्य के अपोजिट रश्मिका मंदना होंगी वहीं सूर्य महेश बाबू और अलु अरजुन टीनों ही शाविशुदा आक्तर्स हैं अलु अर्जुन इस लिस्ट के सबसर जवान शाविशुदा हीरों हैं और एक पिता भी हैं जिन्हों में हाल ही में अपनी बेटी अलु अर्हा का जनम दिन पुष्पा के सेट पर मनाया बता दे इस वक्त पुष्प की शूटिंग अंधर प्रदेश में हो रही है और वहीं अपनी पॉपिलारिटी के चलते रश्मिका अपने से 13 साल बड़े आक्टर के साथ स्क्रीन शेयर करने जा रही है लेकिन सारी लेरू निक्की वारू नेमें अपने से 20 साल बड़े आक्टर महेश बाबू के साथ काम करने के बाद अलु अजिन के साथ बड़ी फिल्म के ओपर को कैसे मना कर सकती थी अभी नीतरी वहीं आद आती है फिल में देले मुश्पिल जब रंवीर कपू ने 9 साल बड़ी आक्टरिस आईश्वर्य राय पर अपने से छोटी उम्र के हीरो के साथ काम करने पर सवाल उठाए गए थे देखी कैसे समय बदल गया वहीं क्या समय सही में बदल गया या केवल समय मेल आक्टर सी समय बदला है साथ ही क्या वज़ा है कि फिल्म पुष्प करने जा रहे हैं एक आक्टर के साहत विजाय प्रडियूसर लिस्थ और डालॉग राइटर उर विजाय टंबल फिल्मों में रूब में काम करते हैं इसके अलावा कुछ टेलिगू critics अपिनीता कोने प्रस्वनसाग और मेडिया द्वारा मकल सेलवन के रूप में जाना जाता है पीजा सुपर डीलक्स और पेटा जैसे विजय सेटुपती की फिल्मों ने अभिनीता की वर्सिटालिटी को दिखाया विजय ने कई अवाद्स को अपने नाम किया है और अपने आगे की फिल्मों के साथ वो अवाद्स का सिलसला बरकरार देने वाले हैं तो क्या एक मुख्य खलनाया का अवाद्स इतने के बाद पुश्पा में विलन का किरदार निभाना आसान होगा विजय सेटुपती के लिए क्या होगा वहीं क्या विजय की पॉपिलारिटी टककर देगी अलो अरजना रशमीका की पॉपिलारिटी को हमें आपने जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वहीं अगर आपको हमाई वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें हमाई चानल बॉलिगराथ स्टूलियोस को इस वीडियो के स्क्रिप्ट सिम्रन रावत ने लिखी है एकनी सिपात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर्थ मारता ज्यादा हूं किंता कम गिंकर मारने के लिए ये कोई टाइटिंग थोड़ी है दोस्तों क्यों फिल्म पुश्पा की मजबूत करी और आक्टर विजे सेतु पती हो रहे है ट्विटर पर बदनाम आंतरप्रदेश के जंगलों में हुई फिल्म पुश्पा की शूटी शूरू और क्या इस बार अलू अरजुन से हित फिल्म के सबी सितारे मनाएंगे जंगल में दिवाली दोस्तों अपने जंगल में मंगल की कहावत तो जरूर सुनी होगी लेकिन क्या आपने जंगल में दिवाली के बारे में सुना है जेहां दोस्तों इस बार लगता है स्टायल स्टार अलू अरजुन अपनी दिवाली जंगलों में रश्म का मंदाना के साथ मनाने वाले हैं 12 नवंबर से शुरू हुई अलू अरजुन की फिल्म पुश्पा की शूटिंग के लिए आंतरप्रदेश के शेश्चलम जंगलों में पहुची पूरी टीम यहां दोस्तों फिल्म से अलू की तस्वीर सामने आई जिसमें वो ब्राउन रंगी शूट और पांट में दिखाई दिये हैं उनका चहरा तस्वीरों में नहीं दिखाया गया लेकिन पुश्पा के पोस्टर से मिलता जुलता दिखाई दिया बन्नी का अफ़तार जहां दोस्तों अलू अर्जुन के जनम दिन यानी की 8 एप्रिल पर निर्माता उने पुश्पा के पहले फोस्ट लोग पोस्टर को साज़ा किया और उसके शीशक को भी दिलीज किया जो कुछ समय में सोचल मीडिया पर वाइरल होता भी नजर आया दोस्तों आगे बढ़ते हुए निर्माता इसे कम से कम चालग दल के साथ शूट करने की योजना बना रही है और फिल्म टीम में शामिल प्रतेक तकनीशियों को नियमेत अधार पर गोविड-19 परिक्षन देने के लिए कहा जा रहा है जिया दोस्तों अलूर जुन 2021 की शुरवात में फिल्म को पूरा करने की योजना बना रहे हैं और फिर अपनी अन्य चीजों पर काम करने की सोच रहे हैं हम आपको बता दे फिल्म रश्मिका मंदाना एकवन अधिकारी की भूमिका निभाती नजर आने वाली है ट्विटर पर फिल्म के सितारे और टमिर अबिनीदा विजे सेतुपती ट्रेंड कर रहे हैं और ये ट्रेंड दोस्तों नेगिटिव वजह से है और इसका ना सिर्फ रिकेट से संबंध है बलकि पर उसी देश श्री लंका से भी ये जुड़ा हुआ है दोस्तों विजे सेतुपती श्री लंका के स्पिनर मुथ्या मुरिल धर्म की बायो पिक में काम कर रहे हैं जिसका पहला मोशन पोस्टर रिलीज हुआ है ये मोशन पोसर रिलीस होते ही तमिल लोगों ने विजए सेतुपती पर हमला बोल दिया जीहां दोस्तों उनका कहना है कि लाको टमिलों के हत्यारे श्रीलंका देश के क्रिक्ट सितारे की बायोप क्रिक में काम करना एक दम गलत है जही हां दोस्तों मुथेया मुली धरन पर बन रही इस फिल्म का नाम 800 है ट्विटर पर अब तक लाखों लोग है शाक शेम और विजे से तुपती कोई साथ ट्वीट कर निकते नाजर आ रहे हैं दोस्तों लोग विजे से तुपती की फिल्मों के बहिसकार की भी बात कर रहे हैं वहीं कि इस फिल्म की वज़े से विजे का फिल्म पुश्पा में काम करना तो मुश्किन नहीं हो जाएगा जहां दोस्तो जब फिल्म के सितारे विजे से टुपती मुश्खिलों में पसे हुए हैं दूसरी तरब फिल्म की हेरोईन रशमिका भी इन इंकम टास्ट के चक्रों में पसी हैं साउत की आक्ٹریस रश्मिका मंदाना के तैमल तेलगो और कानड फिल्मों में एकाम कर जुती है वही साउत में अब वो एक जानी मानी आक्ट्रिस के तौर पर जानी जाती है दोस्तो रश्मिका को साउत की सबसे महेंगी हेरोईन भी कहा जाता है और वहीं रश्मिका से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि उनके घर इंकम टाक्स डिपार्टमेंट ने चापा मारा है अधिकारियों की जार्च परताल दोरान आक्ट्रिस के घर से 25 लाक रुपे बरामद हुए हैं कैश के अलावा घर से प्रॉपेटी के कागस भी बरामद हुए हैं वहीं रश्मिका के मादा पिता इंकम टाक्स के चापे पर कुछ भी बात करने से बच रहे हैं रश्मिका के बैंक की बी जान बीन की जा रही है और रश्मिका केवल 24 साल की है और इतनी सी उम्र में उन्होंने डियर कॉमरेट जैसी सूपरेट फिल्मों के साथ महेश भाबु और अलु अरजुन जैसे बड़े कलाकारों के साथ काम करने का मौका पाया दोस्तों भई क्या जानते हैं साथ की स्चोल बुली सी दिखने वाली आक्ट्रिस के पीचे छुपी है एक दुखबरी दास्तान हजारों को अपनी क्यूट अदाओं से घायर कर चुकी है रश्मिका अपनी सगाई तूटने की वज़ज़ से काफी मायूस थी लेकिन अपनी इस मायूसी को आक्ट्रिस ने अपने फिल्मी करियर से दबा दिया दोस्तों 2017 में रश्मिका ने अपनी फिल्म के रिक पार्टी में हीरो रक्षिच शेटी से सगाई रचा दी थी लेकिन ताल में इला बन पाने की वज़ज़ से दोनों ने 2018 में सगाई को तोड़ दिया दोस्तों महीं क्या गुर चाहती है अपने फियूचर हस्बिन में रश्मिका बन दाना पोगरू और सुल्तान शामिल है तो दोस्तों क्या है आपकी नजरों में कोई रश्मिका के लिए सूटबल दुला कौन से यंग बॉलिवड आक्टर के साथ जोड़ी जम सकती है रश्मिका की फिल्मों में हमें अपने जवाब जरूर बताएगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आपको हमारी वीडियो के ऐसी लगी हमें कमेंट करें अब असल्म पुष्पा की कहानी पर लगा गया है दैन क्यों फिल्म को बंद करना पड़ सकता है डिरेक्टर सूकुमार को और क्या विशाखा पटनम पहले पहुंची पुष्पा की तीम क्या लेना देना ह कि फिल्म पुष्पा की कठानक उनकी तमिल कहानी कुली के सामने से है जो कुछ समय पहले प्रकासित हुई थी वही बता दें फिल्म पुष्पा एक तेलगु आक्शन फिल्म होगी जो क्या साउत को दी प्रमुग भाशाओं के बीच आई दरार हाल ही में लेकक वेमपली ग करने के एक छोटी सी कोशिश है उन्होंने कई तिस्वीरे भी पोस्ट की जो साबित करती है कि फिल्म को कहानी उनकी कहानी के सम्मान है वेमपली गंगाधर आंदर प्रदेश के कडपा जुले के खलेकक है 2011 में उनकी लगू कहानी संग्रा मोलाकला पुनम्मी के लिए उन्हें साहित्यक आदमी के युवा पुरुसकार में सम्मानित किया गया था गंगाधर के पुरुसकार विज्वेता प्रस्तुत मोलकला पुनम्नी तेरा लगू कथाओं का संग रह ये किसानों के दर्शाओं से इर्ध गिर्ध बुनी गई है तेलगू कवी गंटूरू शशेंद्र सर्मा ने पुष्टक के लिए अग्रह लेक लिखा था उनकी किताब माय नापू बो मालू ने अमरीकी तेलगू असोसियेशन पुरुसकार जीता किताब सेक्सेस वरकर्स के बारे में थी इस विश्चापर फिल्म के निर्माताओं द्वारा अभी तब कोई आधिकारिक टिप्टी नहीं की गई है हाल ही में चुरंजीवी अभिनेती फिल्म आचारे को भी साहतिक चोरी के लिए दोशी ठहराए गया है लेखक राजेश मंदूरी ने भी दावा किया है कि फिल्म की पठकता उनकी फिल्म के संबान थी वही पुषपा, सूकुमार द्वारा लिखित और निदेशिक नई तेलगू भाषा की आक्शन स्रिलर फिल्म है फिल्म में अलू अजुन और रश्मिका मंदाना मुख्य भूमिका में होंगे साथ ही प्रकाश राज और जगपटी बाबू सहायक भूमिकाओं में होंगे यवसिन दिवाली में रिलीज होने वाली थी लेकिन महामारी के कान इसकी रिलीज आगे खिसका दी गई निर्माताओं ने पहले ही इस फिल्म से अलू अजुन को फ़र्स लुक पोस्टर जारी किया था जिसने फिल्म प्रेणियों और अलू के प्रेशन्शकों के बीच अच्छी चच्चा पैदा की अब सुकमार की फिल्म में पुष्पा की सेट से एक तस्वीर लिख हुई है जिसमें अलू अजुन का शादनार अवतार और दाड़ी वाला लुक सामने आया है बनी इस फिल्म में पुष्पराज की भूमी का निभाने वाले हैं जिसे मैत्री मूवी में एक असद्वारा बैंक रोल किया जा रहा है फिल्म का स्केड्डिूल विशाखा पत्नम में एक विश्य रूप से निर्मित सेट पे होगा वर्तमान में पुष्पा का सेट मेर्दू मिली में वन पर चल रहा है फिल्म के कहानी चंदन के स्मगलिंग से जुड़ी है और कहानी तेरमुला के पहाड़ी शेतर शेष चलंग बन की प्रिष्ट भूमी के खिलाफ स्थापित की जुआएगी स्टाइलिस स्टार अलु अजुने अपनी लॉरी जाइवर के किरदार के लिए एक कठोर शाररिक परिवर्तन किया जबकि भीशम हिरोई रश्मिका मंदाना चितुर लड़की की चित्रित करने के लिए पूरी तरह तया है इस लॉकडाउन के दुराँ रश्मिका ने एक ट्विटर से चितुर बोली सीखी फिल्म के Nadir Somewhere ने इस बात के पुष्टी भी की कि वह फिल्म में एक एक्शन सीक्वेंस के लिए के लिए 6 क्रोड रुपए की भारे भरपाई करने वाले हैं जिस वज़े से यह फिल्म एक काफी एंब सीक्वेंस रहेगी वहीं इस सीक्वेंट्स में कहीं अलू की चंदन से भरी लकडियों की लारी ना चूट जाए बना बैक्ग्राउंड में 2007 की फिल्म एक 40 की लास्ट लोकल का गाना क्या हुआ जो लारी चूटी चलना पड़ जाएगा मीडिया में एक्टरस रश्मिका मंदाना को एरपोर्ट में एंटर करते हुए काप्चर किया और हमारा नुमान है कि वह फिन पुश्पा के सेट की तरफ रवाना हो रही थी काले रंग की टी शट और फॉर्मल पैंड पहंडे डियर कॉमरे रभी नेटरी काले रंग की स्टाइल में स्वैट के साथ गुमदी दिखाए थी उनके बाल खुले होने के साथ मुखोटे का स्टालिस्ट चश्मा लगाए वे दुनिया के जीतने के लिए तयार बॉस लेडी की तरह लग रही थी बता है स्टालिस्ट और अलु अर्जुन को कॉमपेटिशन देने के लिए मैदान में उतर गई है रश्मिका वहीं क्या कहना आपका इस नई जोड़ी के बारे में क्या अलु अर्जुन और रश्मिका के वीज फिल्मी केमेस्ट्री जमेगी या नहीं हमें अपने जवाब कमेंट बॉक्स में बताएं आज के इस खास वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ हमारे चानल बॉलिग्राद पर इसी तरह नई फिल्मों के ट्रेलर्स और दिलचस्ट ताक्स देखने के लिए से सब्सक्राइब करना न भूले आज के हमारी स्क्रिप्ट अलु अर्जुन अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा को पैन इंडिया सुपर हिट बनाने के लिए क्या क्या तैयारिया कर चुके है कौन होने वाला है इस फिल्म में विलन क्या होने वाली है फिल्म की खास बाते हेलो फ्रेंश आप देख रहे हैं बॉली ग्रास स्टूडियोज में हूं सोनी का जयल अलु अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा की भयंकर बस बन चुकी है और पहली बार अलु अर्जुन हमें सीधा बड़े परदे पर नज़र आएंगे अब तक जब हम उन्हें तीवी में देखते थे उनकी फिल्मों को फोन पे देखते थे लेकिन आप थेटर मौला मज़ा लेना होगा तो मज़ा तो आए गए इसके अलावा आपको बताते कि अलु अर्जुन भी कमर कसली है और उन्होंने सोचा है कि वो जम कर प्रमोशन करेंगे जो कि हमने कहां भी कर रहे हैं क्योंकि दौर्स इंडिया में वैसे फैन फॉलिंग कम नहीं है लेकिन यह फर्स टाइम हो रहा है तो अलु अर्जुन ने पूरे जान छोग दी है एक पिया टीम उन्होंने रखी है जो कि आब सारे इवेंट और गनाइस करने वाले हैं प्रमोशनल इवेंट तो अब को बता दे कि एक खबर ये भी है कि कपिल शर्मा शोग में भी इस फिल्म का प्रमोशन हो सकता है तो सोचिए अलु अर्जुन अगर कपिल शर्मा शोग में पहुँच गए तो कितना भयंकर मज़ा आने वाला है दोस्तों ये बात वाकर बहुत बड़ी एक्साइट और भी फिल्मों में नज़र आ चुके हैं तो वो विलन का किरदार करने वाले हैं साथ ही सुकुमार इसे डारेक्ट करने वाले हैं जो कि अलु के साथ पहले भी काम कर चुके हैं तो बहुत सारी जोडियां रिपीट हो रही है एक इसाब से लगाया जाए और सेंडल वुड जो लकड़ी है उसकी स्मगलिंग करते हुए दिखाए देंगे अलु अरजुन उनकी जो तस्वीरे सामने आई है वो दिखाती है कि 80s से 90s का यह एरा है जिसमें कि अलु अरजुन की जो शॉर्ट है चेक शॉर्ट दिख रही है बेल बॉंटम पैंड्स दिख रहे हैं साथ कि अलु अरजुन का लोग जो की कॉली हैर उनोंने केरी किये हैं और जितनी भी फोटो तब से उनकी सामने आ रहे हैं उसमें अलगी औरा उनका दिख रहा है बहुत ज़्यादा एक्स्प्रेसिव अलु अरजुन नजर आ रहे हैं और फिल्में भी इसी तरह का धमाल मचाते को क्या लगता है बोक्स ऑफिस के लिए आज से नीच कॉमें सेक्षिन में अपनी राय जरूर लिखेगा और इसी तरह के दूसरे अपडेश के लिए हैं इसी आपनी सिपात के लिए इपनी सिपात के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉबलम है सर अ अ ज्यादा हूं किंता कम गिंद कर मारने के लिए कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइटिंग है सब्सक्राइब भूख लगती है तो पेट पर खाता हूं नीन दाती है तो जी भर सूता हूं और गुस्सा अलो अरजुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा कितने करोड का कलेक्श कर सकती है क्या ओपनिंग रह सकती है पुष्पा की वर्डवाइट कलेक्शन क्या रहेगा और कितने बज़र में बनाया जा रहा है पुष्पा को हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं बॉलिग्राफ स्टूडियो मैं हूं सोनी कज्वाल बात करेंगे साउथ के स्टाइलिस जो शूटिंग लोकेशन है उसके एक भी फोटो वाइरल हो और लीक हो इसलिए उन्होंटे कडी सिक्यूरिटी रग दी है और जिसने भी यह लीक किया है तस्वीर उसके पीछे उन्होंने लोग लगा दिया है कि आखिर कौन ऐसा कर रहा है क्योंकि वो इसे सीक्रेट रखन चाहते और एकदम से धमा का मचाना चाहते हैं इसके लावा आपको बता दे पुष्पा का बजट भी हाई रखा गया है डेट सो करोड का इसका बजट होने वाला है पैन इंडिया यह फिल्म है यानि कि पाच भाशाओं में रिलीस की जाएगी और पहली बार अलु और जु सही हो गया एकदम और लोग आने लगे थेटरस में तो यह फिल्म हिंदी में 25 करोड का ओपनिंग आराम से देगी यह 30 करोड भी हो सकता है और 60 करोड का अगर हम बोले अलग भाशाओं से जो बाकी भाशाओं में रिलीस हो रही है उससे 60 करोड यह उक्युपाई कर ही लेग खाली हम हिंदी की बात करे तो हिंदी में यह टोटल collection overall collection की बात करे तो 200 से 200 करोड यह फिल्म आसानी से कमा लेगी वर्ड वाइड की बात करें तो 20 करोड का यह overseas collection करेगी पहले दिन तो इस हिसाब से lifetime collection के हम बात करें तो worldwide ये तेर्सो करोड की कमाई कर सकती है हिंदी तमिल तेलगू से ये तीन सो करोड कमा लेगी और दो सो करोड हो गया हिंदी में तो दोस्तो इस हिसाब से अगर हम टोटाल लाइफ टाइम कलेक्शन की बात करें तो पांसो करोड की कलेक्शन आराम से पुश्पा कर लेगी इससे जादा भी हो सकता है क्योंकि अलू अर्जुन के जो फिल्में है उनका हिंदी फैंस को भी इंतिजार रहता है और वर्ड वाइड भी उनकी फैन फॉलिंग बहुत जादा अच्छी है तो इस तरह का कलेक्शन अगर आता है तो वो हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि अलू की जितने भी फिल्में आती है वो अल्रेडी यूट्यूब पे धमाल मचाती है उनका हिंदी डब जो वर्जन आता है वो सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है व्यूस के मामले में भी और फ सब्सक्राइब होती है उसके स्मंगलिंग करते हुए दिखाया जाएगा विजय सेतु पती इसमें होने बाले है एक और विलन का लाम सामने आचुका है वो है आर्या और अलू अर्जन के साथ और फिल्मों में भी नजर आ चुकी है तो आपको क्या लगता है कितना करोड का क्लेक्शन कर लेगी और कितना इंतुजार है इस फिल्म का नीच अपने किस नए अंदास से चौकाने वाली है रश्मिका दर्शकों को क्या इस नए के दा से बदल चाहिए अभी नीतरी की छवी और क्यों एक बार फिर रोकी अलो अर्जन की फिल्म पुश्पा की शूटिं को एंद तक जरूर देखें अपनी खुबसूरती और क्यूटनेस की वज़ा से हर जग अचा रही है कंड़ भी नहीं तरी रश्मिका मंदना कभी अपने दिल पिगला देने वाली तस्वीरों की वज़ा से तो कभी अपने जिम वरक आउट की वीडियो से लेकिन जल्द ही डॉल अपना काया पलट करने जा रही है अपनी एक खास फिल्म के लिए तो क्या आप तयार हैं उन्हें एक ऐसे रूप में देखने के लिए जिसे शायद ही पहले आपने देखा हो रश्मिका जल्द ही अलु अरजुन की हिरोईन बनने जा रही है और दोनों की ये साथ में पहली फिल्म होगी फिल्म का शीरशक है पुश्पा जो फिल्म में अलु अरजुन के किरदार का नाम भी रहेगा और ये फिल्म आंदरपदेश की जंगलुक से लाल चंदन की स्मगलिंग की कहानी पर आधारे थे अलु अरजुन का बीहड़ लुक लुक पहले ही सोशल पर काफी चर्चे में रहा है अलू अर्जुन जिन्होंने बच्पन में ही अपना आक्टिंग करियर चिरंचीवी जैसे बड़ सतारों के साथ फिल्म डैडी से शुरू कर दिया था वहीं रश्मिका चाहे इस फील्ड में नई हो लेकिन अपने काम से अवल है अभी नीत्री 24 साल के सभी नीत्री ने अपनी पहली ही फिल्म किरिक पाची से वावाई बचोरी थी जिसके बाद उन्होंने महेश बाबो के साथ सरीलेरू निक्की वेरू और भीशमा जैसी ब्लॉक बस्टर फिल्म में दी फिल्म पुश्पा में रशमिका के किरदार की बात करें तो ये पहली बार होगा जब रशमिका ऐसे अवतार में दिखेंगी हमेशा ग्लामरस अंदाज में देखी गया भी नीत्री अब करनी जा रही है गाउ की गोरी का किरदार फिल्म में वे गाउं की एक गरीब लड़की के अंदाज में दिखेंगी जिसके लिए उन्हें नॉन ग्लामरस रूप में दिखाया जाएगा रश्मिका और अलु अर्जुन की दोनों ही फिल्म में आंदरपदेश के चित्तूर जिले की चित्तौरी भाषा में बोलते हुए दिखेंगी जिसके लिए वो प्रोफेशनल फ्रीनिंग भी ले रहे हैं वही केजी एफ की शीना यानी श्रीनिधी शिट्टी के बाद अब कन्नर व्यूटी भी चल पड़ी है तमल सिनिमा की तरफ जल्दी रश्मिका तमल फिल्म सुल्तान में कार्थी के साथ दिखाई दे सकती हैं और क्या आप जानते हैं श्राइद कपूर की अगामी फिल्म जोसी में म्रुणाल ठाकों से पहले रश्मिका कुफिल्म में म्रुणाल वाला किर्दार ओफर हुआ था लेकिन उन्होंने फिल्म को करने से मना कर दिया मगर चिंता बिल्कुल भी मत कीजी क्योंकि कोई जिनकी निगाहे ठिकी है सुन्दर और चालेंटेड आक्ट्रिस पर जी हा संजलीला भंसाली जिन्होंने आईश्वर्य राय का फिल्मी करियर फिल्म हम दिल दे चुके सनम औ अपनी फिल्म किक में न ढून रहे थे वहीं अब संजलीला भंसाली अपनी नई फिल्म के लिए हिरोई ढून रहे हैं और ये खोज शायद अब रश्मिका पर आकर रुक गई है फिल्म का एलान कब किया जाएगा और फिल्म क्या-क्या शीशक के साथ आईगी अभी तक बत टाग ए ट्वेंडीवन से भी जुड़ गए हैं फिल्म पुषपा डारेक्टर सुकुमार अलुवार्जन और रश्मिका के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसने चारों को जोड़ के रखा है और ये फिल्म के म्यूजिक डारेक्टर देव श्री प्रसाद है जिन्होंने कई तैल बी श्री परसाद का साथ था और रश्मिका की खंथो में भी प्रसाद ने लिट यासे कि यह एक इंटर्वु के दोरां मेस डारेक्टर देवी श्री परसाद रश्मिका की नकल करते हुए भी देखे गए वही फिल्म से जुड़ी खास बात miejsce है कि फिल्म की शूटिंग एक बार फिर रोग दी गई है फिर फिल्म की शूटिंग का फिर जोरो सोरो से चल रही थी और पुश्पा को इस साल की शुरुआत में लॉंच किया जगया था अलू अर्जुन्स टैरर पुश्पा के निर्माताओं ने टीम के कुछ सदस्यों को को पॉरोना वाइरस में पॉजिटिफ पाया गया इसके बाद फिल्म की शूटिंग तुरंत रोग दी गई और सेट पर सभी की शुरक्षा और साथ धानियों को ध्यान में रखते हुए निर्माताओं ने जैनुरी तक शूट स्थागित करने का फैसला किया है तो क्या सब्सक्राइब कर है हमाई चानल बॉलिग्राफ स्टूडियोज को इस वीडियो की स्क्रिप्ट सिमनल अलो अरजन स्टारर पुछपा फिल्म की स्टोडी को लेकर कुछ क्रेजी फैन थियोरिस क्या है साल्थ इंडियन सिनेमा अपनी बेहतरिंज फिल्म के साथ तेजी से पॉपलिरिटी और एक ब्रॉडर फैन बेस गेन करता जा रहा है और इस सक्सेस के पीछे फैक्टर्स है इनकी यूनिक एंड एंटर्टेनिंग स्टोरी और फिल्मेकिंग के हर एक एलिमेंट्स को बड़ी-बड़ी की से फॉलो करना फिर चाहे वो सिनेमेटोग्राफी हो, एक्टिंग एंडिरेक्शन एंड फॉर्दर मेटर बजेट हो लिया कॉंटेन्ट परोस रहे है, हर तपके से जुड़े लोग अब साउच सिनेमा की तरफ देखने लगे है और इसकी बदोलत साउच स्टार्स की फैन फॉलिइंग अलग लेविल्स पर पहुच चुके है, पर इधर उधर ज्यादा ना भटक के सीध्यात हैं मुद्दे प फिल्म का प्लॉट ब्रीफली बताए तो यह होगी रेट सैनलूट की तसकारी पर बेस्ट जिसमें अलवर्जन इसी धंदे में काम कर रहे हैं एक लौरी ड्राइवर होंगे अफसोस प्लॉट के बारे में हमें इससे ज्यादा नहीं पता और मेकर्स ने भी इस मामले में चुपी सद रखी है पर जिस देश में इतनी क्रेटिव ओर्डियंस हो वहाँ क्रेजी थियरिस की क्या कमी हो सकती है इसलिए जनता अपनी तरफ से फिल्म के प्लॉट को प्रेडिक्ट करने में जूट गई है और कुछ कमाल की स्टोरिस निकाल के सामने आ रही है तो देर की इस बात की आई ये डाइव लगाते हैं कुछ ऐसी ही फिक्शनल टेल्स में जो फैंस की देन है पहले एक स्टोरी जो काफी दिनों से इंटरनेट के चकल लगा रही है वो है कि फिल्म की फीमेल लीड यानी रश्मी का मंदाना का केरेक्टर है पुष्पा और प्लॉट इसी के राउन रिवॉल्ब करता है पुष्पा एक फॉरेस्ट ऑफिसर है और लीड हीरो अलू अर्जुन का लव इंटरेस्ट है पुष्पा का हो जाएगा कतल और मारने वाले गुंडों का कोई अतापता नहीं होगा अब अपना हीरो बदला लेने के लिए रेट सैन अलूट की तसकारी करने वाला लोरी ड्राइवर बन जाएगा फिर इसके बाद तो स्टोरी पूरी प्रतिशोत की ज्वाला टाइप बन जाएगी जहाँ वो मौत का बदला लेने में लग जाएगा इस फिल्म के फर्स पूस्टर सामने आरे के बाद लगा तो ऐसा था कि बनी यानी अरजून इस फिल्म में एक ग्रेशेड में दिखेंगे पर इनकी पिछली फिल्मोग्राफिक को देखकर इसके चांसे सकम लग रहे हैं बढ़ते हैं अपनी दूसरी फैन थियोरी की तरफ इसमें अलू अरजून और रश्मिका के केरेक्टर की तो पहले हैं से शादी हो चुकी है पर इसमें कॉन्फ्लिक्ट होगा अरजून की बेहन के साथ जिसका हो जाएगा मर्डर अब अलू मर्डर का पता लगाते हुए फोरेंसिक रिपोर्ट की मदद से इस कॉन्क्लूशन पे पहुचेगा कि बंदा कोई ऐसा है जो रहता है रेर सैंडलूट के फोरस्ट में इसलिए अलू अरजून खुद भी रेर सैंडलूट का स्मगलर बन जाएगा और लोडी चल जाता है अपने फोरस्ट प्रोजेक्ट पे काम करते हुए तो एंड में होता है घुमासा नियुद और विलेंग की हार के साथ स्टोरी समाप बस यही नहीं बलकि स्टोरी को लेकर जितने मौ उतने बाते है पर असली स्टोरी कब रिलीज होने जा रहे है अलू अर्जुन की अपकमिंग फिल्म पुष्पा उनका नया पोस्टर इस फिल्म के लिए अपकी एक्साइटमेंट कैसे बढ़ा देगा क्या होने वाली है पुष्पा की खास बाते हैं अपने जनम दिन के मौके पर अलू अर्जुन ने सब को सर्प्राइज दिया था पुष्पा की गोशना की थी और बताया था कि ये पैन इंडिया फिल्म होने वाली है पहली बार अलू अर्जुन हमें हिंदी में भी दिखेंगे और हिंदी दर्शक जो है वो बहुत भाशाओं में फिल्म का पहला लुक भी शेयर किया था जिसमें की अलू अर्जुन बहुत ज्यादा मेजिंग लग रहे थे सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा पसंद भी उन्हें किया था और लुक के पीछे मेकप आर्टिस्ट और लुक डिजाइनर प्रतिशीर सिंग का ह जो कि बहुत सारे फिल्मों के लिए और रेडी अवार्ड जीत चुके हैं और प्रतिशील है दर मॉम एक सो दो नौट आउट ठाकरे शिवाय हवाईजादा हाउसफुल 3 बहुत सारे फिल्मों में मेकप आर्टिस्ट वो रहे हैं जादू चलाया अपने मेकप का और इस फि रिलीज डेट के लिए है दोस्तों क्योंकि अलो अर्जुन ने हाल ही में आज ही अनौन्स कर दिया है उन्होंने एक पोस्टर शेयर किया है जिसमें कि उनके हाथ में कुलहारी नजर आ रही है पूरे जंगल का सीन अंधेरा सीन नजर आ रहे हैं उनके साथ बहुत सारे लोगों के हाथ में भी कुलहारी है अलो अर्जुन बहुत ही अग्रेसिव मोड में नजर आ रहे हैं और सब उनकी तरफ देख रहे हैं काफी अमेजिंग है यह पोस्टर और साथ ही अलो अर्जुने से कैप्शन दिया है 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 पुष्पा लोडिंग इन थीएटर स्रॉम 13th और सर्फ अलो अर्जुन ही नहीं हम सब भी बहुत जादा है वो फिर से वहीं मैजिक क्रियेट करेंगे वहीं दोस्तों आपको बता दे पुष्पा एक एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है और इसे डारेक्ट कर रहे हैं सुकुमार जो कि अलो अर्जुन के साल आर्या और आर्या का मंदाना एक बार फिर से जादू बिखेने के लिए तयार है इन दोनों की केमिस्ट्री को काफी पसंद किया जाता है वहीं हर्मन उत्मन और वेनेला किशोर भी इस फिल्म में एहम भूमी काउम में नजर आएंगे यह फिल्म लाल चंदन यानि कि सैंडल वुर्ड जो लक फिल्म में दिखेगी और इसमें विजय सेतु पती और अलू और जुन एक दूसरे के आमने सामने होने वाले यानि की खदना के अक्षन दमदार फाइट होने वाली है तो दोस्तों आपको कितना इंतजार है पुष्पा का नीचे कॉमें सेक्शन में जरूर बताएगा फिल वेलकम टू पॉलिक्राइश स्टूडियो के कौन नई चटपटी वीडियो में हुश्रिया रोना आपकी आज की होस्ट और आज अंबाग करने वाले हैं फिल्म पुष्पा के बारे में पुष्पा एक अपकमिंग इंदियन तेल्गू लाइंग्विज एक्शन फ्रिलर फ फिल्म आर्या के द्वारा किया था और यह फिल्म काफी सूपर हिट हुई थी जो कि उनके सक्सेस का बहुत बड़ा कारण भी बनी थी फिल्म में बतौर लीड अक्टर्स अलु अर्जुन और रश्मिका मंदाना को लिया गया था जगापती, बाबू, प्रकाश राज, धन फिल्म पुषपा का म्यूजिक देवी प्रसाद स्कॉरिंग के तहट रिलीस किया था, फिल्म पुषपा को 13 अगस 2021 को रिलीस करने का स्केडियूल किया है, फिल्म को तेलबू, तमिल, मल्यालम, हिंदी और कनेट वर्जिन में डब्ड किया जाने वाला है, जनवरी 2020 में पह प्रॉप कर दिया है, और उनका नेक्स प्रजेक सरी लेरू नेकेवारू फिल्म को साइंग किया था, जुसे डारेक्ट अनिल रवी पूरिस ने किया था, बाद में अलु अर्जुन ने प्रजेक साइंग किया, सूकुमार के साथ उनके फिल्म में ऐस लीर आक्टर काम करके सुकुमार और अलु अर्जुन की फिल्म पुष्पा थर्ड कोलाबोरेशन है साथ में सुकुमार ने फिल्म का स्टोरी लाइन दे रेट सैंडर्स ऐसे डिस्क्राइब किया था आपको बता दे कि फिल्म पुष्पा को फॉर्मली लाउंच किया गया था उक्टूबर 2019 में डिसेंबर 2019 में डायरेक्टर सुकुमार ने टेस्ट शूट परफॉर्म किया था कैरला के एथी रैपिडली फॉल्स पर फिल्म पुष्पा का फर्स स्केडूल कैरला में ही शूट किया गया था फिल्म को कोविड नाइंटीन पैंडमिक की वज़ा से हॉल्ट कर दिया गया था फिल्म की शूटिंग दुबारा स्टार्ट करी गए थी 10 नवेंबर 2020 में विजे सेतुपती बहुत चच्चा में थे इंटेगोनोजिस प्ले करने के लिए और जैनवरी 2020 में फिल्म का पार्ट बन गए रश्मिका मंदाना को एपरिल 2019 में आज लीड आंक्टर कास्ट किया गया था और जगापती बेबी और प्रकास्ट राज को की रोल्स करने के लिए फिल्म में कास्ट किया गया था आपको बता दे कि जुलाए 2020 में ऐसी खबर सामने आए कि विजे सेतुपती को फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया है उनकी साइटिंग डेट इशूस की वज़े से कनड़ा के फेमस आक्टर धननजे को पाइवटल रोल के लिए कास्ट किया गया था निवेंबर 2020 में जब फिल्म पुष्पांक की शूटिंग फिर से शुरू हुई थी तब सुनील को सुपोर्टिंग रोल के लिए कास्ट किया गया था बस फिल्हाल अज इस फिल्म के लिए इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो से लाइक और शेयर करना ना भूले और हमाई चैनल बॉल्ट्रैस वीडियोस को सब्स्क्राइब भी जरूर करें हम जल्दी लोटिंग एक नई फिल्म और नई अपडेट के साथ आज की स्क्रिट्प्राइटर है रुशाल इतनी सिवाब के लिए इतना वाइलेंस मेरी यही प्रॉब्लम है सर्र बारता ज्यादा हूं किंता कम हा गिंकर मारने के लिए यह कोई टाइटिंग थोड़ी है फाइट इल्ये है एय। स्वर मैं असाहिएं हुआ बोग लगती है तो पेट पर खाता हूं लीन दाती है तो जीवर सोता हूं और कुछ साहता है तो हम नई गुफर रगता हूं झाल झाल क्या पुश्पा से करने वाली है रश में का मंदाना बॉलिवुड में अपने करियर के शुरुआत क्या साउथ की अगली कॉंट्रिबूशन बॉलिवुड को रश में का मंदाना है नमस्कार दोस्तों मैं आनाम है श्टिया अरोरा आप सभी का स्वागत है हमारी हाशा के साथ साथ कई और भाशाओं में भी रिलीज होने वाली है यह ट्रेंड शुरू हुआ था जब 2015 में एसस राजा मॉली की फिल्म बाहुबली तब बिगनिक रिलीज हुई थी बहुत बड़ी बजट पर बनाई गई इस फिल्म के हिंदी वोर्जन की प्रड़क्शन क अरण जोहर के धर्मा प्रड़क्शन ने किया था उसके बाद बाहुबली स्टार प्रभास की पुपलानिटी की वज़ा से उनकी फिल्म साहु को भी एक पैन इंडिया रिलीज मिला फिर उनकी आने वाली फिल्म में राधे शाम और आधी पूरुष और साथ में नाग इश पार 30 जुलाई को रुलीज होने वाला है साथ इंडियन आक्ट्रिस ने कई बार बॉलिवुड में अपना रंग जमाने की कोशिश की है जैसे कि श्री देवी जया प्राड़ा एश्वर्या राए असिन दिपिका पादुकौन तापसी पनू जैसी को जभी नेत्रिया बड़े सितारे हैं अभी अभी साउथ में विजे की फिल्में बहुत प्रसिद्ध हो रही है और साथ ही साथ विजे के साथ नाम आता है रश्मिका मंदाना का भी रश्मिका मंदाना को पिछले साल नैशनल क्रश का टाइटल मिला था ये क्रश पहले देशा पार्टनी को भ बूत बनाने के बाद अब वो हिंदी फिल्मों में भी रंग जमाना चाहती हैं कुछ दिनों पहले उन्हें RSVP मुवीज की एक प्रोजेक्ट मिशन मजनू ओफर हुई थी RSVP के सारे फिल्में और सीरीज अच्छी होती है और रश्मिका ने तुरंती हां कहे दिया था इसमें उनके opposite होंगे सिधात मलहोतरा मगर हाल ही में सिधात मलहोतरा का कारियर इतना स्मूध नहीं जा रहा हाला कि वो अर्जुन का चेहरा भी नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन उनका अंदाल सी उनकी सबसे बड़ी पैचान है जहां इस फिल्म का चोटा टीजर भी कमाल का है दो स्क्रिन पर अलु अर्जुन और फाहद की टक कर देखने लाइक होगी दोस्तों बात करें फरस्ट लुक की तो वीडियो में देखने को मिला कि इसमें कोई एक वेक्ती जंगलों के बीच भाग रहे जिसके दोनों हाथ पीछे हैं हाथों में रसी बंदी है और पूरा चैरा लाल कपड़े से ढखा हुआ है अगर बैक्ग्राउंड स्टोरी की बात करें तो ऐसा लग रहा है कि शायद अलु अर्जुन फुलिस वालों से बचकर भाग रहे हैं अब ये स्थीन में ऐसा क्या हुआ है अल्लावार ये ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिजिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इला देगा तुम जड़ा सा खून देंकर इतुना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां पहद मुत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेगार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पतर का उसको फरक नहीं बड़ता जुस्तान में बहादर गेटों की तवी नहीं है इस मलक की मिट्डी उटके खून से नहीं है उनने एक राक्चस को तो दबोच हुआ है लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्चस को बचा जाए है जाए हुआ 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 है अलाबार यहां ऐसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रिटिश हुकूमत को इसकी जड़ों से ही इगलादे तुम जरा साथ खुन पे कड़ इतना तर गए इससे पहले कि मैं खुन की नदियां बहाद मत्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपना पन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका दिल पत्तर का उसको फरक नहीं पड़ता जुस्तान में बहादर वेटों की तबीन है जुस्तान में बहादर वेटों की तबीन है इस मनक की मिटी उत्यकों से नहारा ही होगी उन्ने एक राक्षस को तो दोबोच हुआ लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षस को बचा लेगा इसा कुछ हुआ है जो ना कभी देखा गया और कभी सोचा गी प्रेटिश हुकूमत को उसकी जड़ों से ही इगला दिया तुम जरा सा खून देखकर इतना टर गए इससे पहले कि मैं खून की नदियां बहाद मुक्तफा हो जाओ यहां से यहां प्यार अपन दिखाना बेकार है इसकी कोई कीमत नहीं है जिसका तिर पत्फर का उसको फर्क नहीं पड़ता युस्तान में बहादर बेटों जिता ही नहीं है इसमान की मिट्टी उटके खुरूं से दैना हाई है उनने एक राक्षास को तो दबोच लिए लेकिन उसके साथ उससे भी बड़े राक्षास को बचा लिए